ऐसे ही और सदाबहार विडियोज देखने के लिए शिमारू चानल को सब्सक्राइब करें अरे ये क्या फिर से वो क्या है कि सावतरी आज फिर आखर सेट जी के लिए अब कब तक अपनी जान खत्रे में डालेंगे देखो सावतरी सेट जी के हम पर बहुत अइसान है अगर मेरे खून कई के खत्रा भी उनके किसी काम आ सके तो फी कम है लेकिन अपनी जान खत्रे में डालने के बजाए आप पॉलिस को क्यों नहीं बता देते वो मैं अभी नहीं कर सकता क्योंकि सेट जी के सौटले भाई गिर्धर पर मुझे सिर्फ शक है पूरा यकिन नहीं हाँ दूसरी नौकरी ढूलीजी याद करो सावित्री जब अपनार्जन बहुत पीमार था और यहां के सब डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया था तो सेट्ची ने अमेरिका से डॉक्टर्स बुलवाए थे लाखों रुपया पानी की तरह बहा दिया था क्या हम उनके इसान कभी भूल सकते हैं कैसी बाते कर लोगी से सावित्री की वज़ा से आज हमारा राजकुमार जिन्दा है मा के दूद की कीमत भला पैसे से चुकाई जा सकती है अगर तुम दोनों नहीं होते तो हमारे खांदान का नाम और निशान तक मिट गया होता है से जी आपने आने की तकलिव क्योंकि मुझे बुला लिया होता है नहीं भेम सिंग आज कुछ बात ही ऐसी है कि हमें खुद आना पड़ा है आज हमने अपनी पूरी जादात का ट्रस्टी सावित्री बहन को बना दिया है जी मुझे हां बहन हम लोगों की जान को तो हमेशा खत्र ही रहता है इसलिए अगर हमें कुछ हो जाए तो राजकुमार की देखबाल करने के लिए कोई तो होना चाहिए वैसे भी राजू तो तो तुम्हें अपनी माहीं समझता है मैताजीत जी प्रस्ट के कागज़त सावितरी बेहन के हावाले कर जी ठीक है और जब तक यहां के हाला ठीक नहीं हो जाते हैं राजकुमार को हमारे दोस्त माथूर के बास लगना बिजवादी जी ओके सेजी आपने अंपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी साम लिए कहीं लोग इसे घलत ना समझ बैठें के कहीं हम आपके पैसे जीम सेँ मैं लोगों की परवा नहीं किया करता मैंने जो कुछ भी किया है सोच समझ कर किया है अब फिर मेरा तो लोगों की सिवा है किया है खिर ना एके बुर्ट किया है जेडी पर उंपर्ण सेजी सेंस सेजी तब मैंरो फार्स कणना होगा समय थे नृटे राजक्वार को बन लाओगा प्रार करराएं अपना बेटा अर्चुन आचे को कूर्बन करना करना पड़े मबादा करते हुँ हर्जुन से जयादा मैं राजा की देखभाल करूंगी पेता जी, आप राजा को लेकर यहां से चले जाएए लेकिन आपको इस आलत में बैसे किजी जैसे मैं कहरें जाहिए यहां से साध्री, यह लोग लोग ऐसा ना समझे, जैसे के विद आसके ऐसे नहीं होने दोगी लाजाए झाल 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 की ने सब्सका यहां। इसकी माह कहा है माह कहा है इसकी बोलो बोलो बेहाया बेज एरम तूने औरत जादी का अपमान किया है एक वो सामिती थी जो अपने पती सत्यावान को यमराज से वापस मांग लाई और एक तू है जिसने दौलत के लालच में अपने पती की बली चड़ा दी नहीं नहीं यह सब जोट है पिताजी जोट है चली जाए यहां से इससे पहले के मेरे जले हुए दिल से कोई बद्धुआ निकले और तुझे जला कर खाक कर ला ले तो चली जाए चली जाए मैं कहता हूँ ठीक है अगर मेरे नसीब में यही लिखा है मैं चली जाती हूँ मागर एक बार सिर्फ एक बारस को मُचे में अपने शीनी से लगा ले निते जीत तो क्या मैं तेरा मनुशाया भी उस पर नहीं पढ़ने दूगा ये तेरा बच्चा नहीं है मेरा बच्चा है मेरा खूल तूने तो अपने हिस्थे का खूल मेरे बेटे की जान लेकर बहा दिया अब तू अपनी अउलाद मुझसे मांग रही है मगर मैं, मैं किस्ते जाकर अपना बेटा मांगू? बोल, किस्से मांगू? हम, आज मेरे पास, मेरी बे गुनाही का, कोई थौत नहीं है आप जो कहेंगे मुझे मनसूर है मगर, एक दित आप को मेरी बे गुनाही का थौत मिलेगा जरूर मिलेगा आप इसे में खुश हैं, तो आपके खुशी के लिए मैं अपने सारे ममता कुर्बान कर दूँगी, अपने चाती पर पत्थर रख लूँगे, ये भूल जाओंगी, कि मैंने कभी किसी बच्चे को जनम दिया था, एक मा के लिए इससे बड़ा इम्त्याना और क्या हो सकता है? आतो फिर उसकी कस्म खाना, तो तो कभी उसको नहीं बताइगे कि तो उसकी मा है, मैं आरजुन की कसं खाती मैं, मैं उसको कभी नहीं कहो जाँ कि मैं उसके मा रूंके उसकी क्या माओ installment कि में उसकी मा करे थाहिए, हगर किसी दिन उसने आ आप से ये पोछ लिया क्यों लिए तो आप कह दीजिए कि उसके माँ भी मर गई क्या बात है मैसा जी सुबह सुबह कैसे आना हूँ यह अखबार देखा है आपने अखबार नहीं तो क्यों मालकिन वैसे खबर तो दुखी है मगर इसी में हमारी खुशी है प्लेन क्रेश में गिर्दलाल खत्म हो गया है अब राजकुमार के जिदगी को कोई खतरा नहीं अगर आप चाहें तो हम राजकुमार को विलाएश से वापिस बुलवा सकते हैं नहीं मेताजी मैं राजकुमार की पड़ाई लिखाए में पुल कसर नहीं चोड़ना चाहती हूं जब तक वो पड़ लिखकर बढ़ा होकर इस काबिल नहीं बन जाता कि अपने पिता का कारोबार संभाल सके उसे वही रहने दीजिए अरे ओ अर्जूने ओ अर्जूने ओ अर्जूने ना ना मैं तने नहीं जान दूँगा तुम मेरी जिन्दगी हो तुम मेरे सब कोच हो मैं नहीं जान दूँगा नहीं जान दूँगा अरे ओ अर्जूने नहीं जान दूँगा अरे ओ अर्जूने नहीं जान दूँगा अरे तो किसका सपना देख रहाता ता सेATHAN continuar बोला है इस स्दमातना की मैं बता भी बॉल बॉल आता है किसको देखा ले झूम को कि कमने देखा है है कि взया है के Greetings जिला थे DC lat綠 के भॉलने हैं तुम मेरी जिंदगी है तेरे पबाइड में मर जाऊंस का देखा है मंन में मस्ति होती है दिल में एक तरंग होती है और सीने में अर्मान होती है तुझे कुछ नहीं होता है? होता है न? क्या? मुझे भी मस्ती आवे तरंग उठे सीने में अर्मान जागे अरे कैसे अर्मान जागे ये तू बता दद्दू यही कि मैं अपने दद्दू की खूब सेवा करूँ उसके लिए एक बढ़ियां सा घर बनाओं तूब घेती वाड़ी करूँ अपने हातों से अपने दद्दू को खाना खिलाओं अज़ यही जवानी करमान है न बाई तो इससे तो बड़ा पाई बेतर क्यों हो दद्दू? मारी जवानी में कडबडा है? अरे घर बड़ तो कोई नहीं है मगर तो उठ ना तो ले डद्दू जब मैं छोटा था ना तो तू मुझे अपनी गोज में उठाके ले जावे था अभी विले चलना ए बगवान लोग उमर के साथ साथ आगे बढ़ते हैं में अगर ये रिवर्स में ही जावे है ओ मैं समझ गया आज से इस गर्म के रिकार नहीं बज़ेगा में रिकार दूसरा ही बजाओं कोण से रिकार बजावेगा दुदू जाग दर्दे इशिक जाग ची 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 ददू बड़ाफे में कैसी बात अरे बुड़ा होगा तेरा बाप तेरे बाप का अपनी बात पूल गया क्या गाउं से तो सिपाई परतियों के गया तब बाज में और आया तो जब तो रिटायर अफसर बनके आया था तूने बड़े-बड़े मुलक देखे बड़ी-बड़ी जबाने सीखी बड़े-बड़े तजर्वे लिए मगर तुम्हारा अर्जुन उसने तो गाउं का पंगड़ भी नहीं देखा अरब इसलिए ता तारे से सला करने आया हूं कि उसका के करूं उसे मेरे चोरे के पास सेहर पेजें नहीं चाओदरी मैं आपना जवान बेटा खोचो करूं शहर में आप मेरा दिल नहीं मानता तसरज सिंग कभी-कभी उसी की खातिर गम को गले लगाना पड़ता है अर्जुन की जुदाई तो तुम्हें गले लगानी पड़ेगी और फिर मेरा बेटा भेरों भी तो सहर में है मैं उसे चिट्टी लेग देता हूं वो तुम्हारे पोते की वो उंचाई के हिसाब से उंचा उदा देखेगा और तू उसे सहर बेच देना ठीक है मैंने थारी सारी बातें सुन ली दद्दू तू मझे शैर भेजेगा और वो बहरों मुझे बड़ा ओदा देगा मैं कोई नहीं जाना शैरवेर सारी जिंदगी पाल पोस के बड़ा किया जुब मैं जवाण हो गया तो कहता मुझे फोड़ के चला जा मैं नहीं जाना वादू, सारी दुनिया छोड़ सकता और मैं तुझे ना फूड़ू तो क्या सारी जिंदगी तु मेरे गले पढ़ा रहेगा? आहा, सारी जिंदगी तु मैं थारे गले ही पढ़ा रहा हूँ आज क्या मैं थारे पर इतना बोज बन गया हूँ कि तू मुझे इस घर से निकाल के शेर की भूल बलईया में फेक रहा है अरे सारे छे फुट का मर्द होरकर लड़कियों जासी बाते कर रहा है तू तो अरे कब तक यहाँ पढ़ा जुत्तियों जटकाता रहेगा? शेहर जाए अपने पैरों पर खड़ा हो तो कर लो बात, अपने पैरों पर तो कड़ा लद्दू, ये देख क्या मुसीबत है, लंबे की एकल कुटने में होती है पर तेरी तो लगता है जुत्ति में है अरे बाबले, इस दुनिया में इनसान दो बार जणम लेता है एक बार मा की कोक से पैदा होकर घर आता है और दूसरी बार घर से निकल कर दुनिया में जाता है अपनी इजद कमाता है, आपना नाम कमाता है देख, तू जितना उंचा है ना, उससे भी उंचा नाम कवा ता के दुनिया को तेरा ददू ये कह सके के ये रहा मेरा पोता अरजुन सही देख, मेरे जीते जी तू कुछ बढ़ जा मेरा क्या बयरोसा ना जाने कब उपर वालेगा बुलावा बस ददू, इसे आपmp लूणा तेरा ददू वह आयना तो मैं जाऊंगा मैं उसको बोलोंगा ददू, मैं हूँ नहीं ने, तू जाता है न की मैं शेयर यहाँ मैं जाता हूँ, मैं कुछ बढ़ के दिखाता हूँ, अपने पैरों बख़डा हो के दिखाता हूँ, होशना तू हपना है, जी तेरों में ठीकी बस दद्दू, तू बुलावे वाली बात ना करियो, हाँ, भावान बेरे दुरी में दुर्श बजाए, वक्त आगे आ है कि मैं मैं तुम्हें जिन्दगी का अपना वो रास बता दूँ, जिस पे आगे चलके तुम्हें अमल करना होगा, पिटे, आज से 20 साल पहले जब तुम पंचगनी के एक स्कूल में पढ़ते थे, मैं तुम से मिलकर बंबई वापिस आना चाहता था, मैं जब पूना के मैं तुम्हें के सामने एक गिल्ड किड़ाते हुए देखा, तुम्हें का शायद को फैमिली मेंबर बंबई में बहुत सक्त इमार था, इसलिए उसका वहाँ जाना दूरी था, और हवाई जास में कोई सीट खाली नहीं थी, मैं जने मुझे क्यों तरस आया और मैंने अपन पनवेल की पाड़ियों में ठक्राकर क्रेश हो गया था, सब के सब मारे गए, लेकिन मैं बच्किया बेटे, शायद मैंने जिंदगी में एक नेक काम किया था और वो था अपना टेकेट उसाद भी को देना, अगले दिन अखवारों में मरने वालों के लिस्ट में मेरा भी हिस्सा, आओ मेरे साथ, और वेटे, यह कहानी का दूसरा हिस्सा, रेड़ी, यह था हमारी मलकी नहीं, मलकी नहीं तुमारी नौकरानी है, खिफ नौकरानी हाँ, यह देखो, सान्याल होटल बंबई, जिसके तुम मैनिजर हो, सिंगापूर, कॉंकॉं, लंदन, अमेरिका, इस तमाम प्रॉपर्टी के तुम बराबर के हिस्चेदार हो, बिटे, बराबर, तैड़ी, आप क्या क्या रहे हैं, मैं इस प्रॉपर्टी का बराबर के हिस्चेदार हूँ, तैड़ी, मदाग मत कीजिए, मैं पागल हो जाँगा, पागल मत बनो, और मेरी बात को गौर से स इसका मालिक मेरा बड़ा भाई सान्याल था और ये उसकी फोटो मदलर दाउजी लेकिन सोते ले मैंने इसे और इसके बेटे को मारना चाहा सान्याल मर गया और उसे बचाने के चक्कर में उसका वफादार नमकलाल नोकर भीम सिंग भी मारा गया अगर भीम सिंग की बीवी सावित्री ने जिसे तुम माल किन कहते हो राजकुमार को कई चुपा दिया ताकि बड़ा होकर वो इस जैदात का मालिक बन सके लेकिन सली मालूम के मेरी भी कोई आउलाद है डेरी मैं सब समझ गया मैं आपकी जिंदगी भर की तपस्या को बेकार नहीं जाने दुगा आज तक तो मैं सान्याल होटल का मैनेजर रहा लेकिन अब दीमक बनकर सारी की सारी सान्याल प्रापरटी को चाट जाओंगा नहीं बेटे ये काम इतना असान नहीं राज कुमार किसी भी वक्त नहां सकता है इससे पहले कि वो हिंदुस्तान बापस आयो अपने बाप की गद्वी को संभाले वो जहां कहीं भी हो उससे ढून कर खत्म करता हो रिलेक्स डैडी ऐसा ही होगा माल के चलो सीधे खड़े हो जाओ यह लो अंती यह आज लड़ू क्यों बढ़ते जा रहे हैं आज मेरे बेटे का जनम दिन है लेकिन आपका बेटा का है यह सुनिये नवस्ते यह पता बता सकती है कहा है अम इस शहर में नए नए अभी आए यह मारे दोस्त का पता है यह आगे जाके दाएं मुड़ यह पहला मकान है धन्यवाद सुनो जी यह लो यह क्या है लड़ू आज मेरे बेटे का जनम दिन है अरे वाह आज तो मारा भी जनम दिन है अच्छा मगर मारी मा जो है वो हमसे बहुत दूर तली गई है कोई बात नहीं आप भी तो मारी मा ही समाने है लाइए भन्यवाद मा जी टाक्सी बाले लो एक और आया बेकारी बढ़ाने को लो कलो बात अभे भूल गया तू नहीं तो कह था भई पड़ा लिखा है लंबा चोड़ा है शहर आजा तो में आगया बात अच्छा करा भगा अगया था भगशा कर दो करने चाहिए थी भई मौकाई नहीं मिला डद दूप पीछे पड़गया कहने लगा कब तक जूतियां चटकाता फिरेगा गाव में शहर में जाके अपने पैरों पे खड़ा हो जा तो में आगया अपने पैरों पे कड़ा ओने बात अच्छा करा अगया तो मिल जागी ना वई अब तू आगया तो कुछ तो करना ही पड़गा एक बहुत बुड़े है तो मेरा यार और होटल भी है पाइब स्टार आगया तो करेंगे पर कपड़े क्या पहन रखें रखें बई अब बूलिया गाव में राव साब की बेटी की शादी मी यही तो कपड़े पहने थे अब इससे बेटर के हो वह मतलब यह के कपड़े भी बन आने पड़ेंगे कोई बात नी तू मुह थो तब तक उसके बादके बाची करते हैं वारे मेरे अर्जुन सिंग को ने बेट कियो है चपड़ गंजू चोरी चोरी उस मूटू क्या अरत के साथ में मेरी तस्वीरे निकाल लाँ तो हाँ लगेलिस ब करता ने निकाल लेके लगाल लोगिन रॉफघ्रत मेरी घर्दन निकाल निकाल रहा है फरान जी मेरा आछी मेरा नाशुक भावल आया अर्फ कभी चुकी है काल निकाल उतस्वीरे कर फिक्टे काल उत बारन ओदटे रहाएं के बच्च्चेhstansenita का है कामरा कहा है कैमिरा कहा है और टेबिल कहा है कोले में और कोला कहा है कोला कोला कैमिरा की जिए appropriate एक कहूं तो क्या है आज के बाद फिर कभी मेरी पोटू किसी आरत के साथ निकालने की इस तो मैं तुझे जिन्दा गाड़ दूँ पुल्दुबार पच्छा संजे हाँ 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 पुराना दोस्त है ना हाँ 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 सही राम राम मरे राम राम सही सही फोटो निकाला तो लाँ जल्दी से लाँ अब अपनी हराम जाजी बीवी को मजा चखाऊंगा और उस काले मुच्छर को भी मजा चखाऊंगा देखूंगा किसां दूसरों की बीवी की साथ गुमता है बहुत है आप्क अपना किष्छर दुसरा फोटो निकला तो गारा तो लेकिन कुछ करबड ऊगी ठीक साथ प्रशल निकली नहीं और इन फोटों के बहुरों से तो ज़ए ट्यारी हम मैंने मुकदमा जार किया और वकीलों को तयार किया वो दोखे बाद कैमरा कहा है समझे पुराना दोस्त तु नाराज नहीं हुना तेख गाउं आपस नहीं जाना नहीं तु मेरा भण्डा फूर जाएगा तद्दू मुझे नाराज हो जाएंगे मैं तुझे बहुत अच्छी नहों के दिलाऊंगा आज एक बहुत बड़ी पाठी तु जल्दी से यार हो जा शाम को पह जाएंगे कर दो कर दो जाएंगे अधिया हलू टॉम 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 बाइब बड़ियां बाइब बड़ियां बात बड़ियां के बाद से आज ता बाद कर बड़ा होटले में कि यहां किसकी मजाल जो मनने हाथ भी लगा जाए यहां तेरे को किसी ने पीटिया ना तो तेरी और उसकी गर्दन उतार के गांव के पिपड़ पे लड़गा दूँगा दिखें मेरे बाप अर्जुन दिखें यहां इसावीचा कुछ मत करिये यहां मेरी थोड़ी इजद है इजद है हां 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 समझ गया ना हां मेरे चंग से लगी है अज़े पड़ लिखें सब दुआ दिया ना के बात हो गई अधि ग्लास लेना था पूरी ट्रेट लेली था मैं अधि मन्ने के पता जिब के खरो जाब अब पर यखीन करो मैं तुम्हें दोखा नहीं देख झालो के तुम्हें अधिए कर दो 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 कर कर दो जो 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 जो, जो जो, जो जो, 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 ज कर दो कर दो को कर दो लाओ कर दो किर श्attformत कर दो अ थे भार्म कर दो टे चाहИर किरेफ से प setup सुझी किर अघ擊 मा कर दो दिए GO развे along हैं थो हैं अजदो हैं मा लग्या लग्या अजो हैं एस रहले कर दो ? People are waiting for your song. लोग तुमारी कानिक अंसार करने हैं. Please, चलिए, please, hurry up. Come on. I can't sing. I can't sing. Our best, best guy. Come on. मुझ सोह। था जुमारी की अपता है. वुमारी कुपस्ता है. कि बूप्राइब एक जसम आपड़ी तुन केके करता रहे है वावाव अध्याओं एक मर्मान, I can't sing today, yeah, I'll sing. के बोले, इखे यो बोले. हमारा गलाई के गली के अंदरा आवाज फच गया है, आज हम गाने सकता है, हम तुमारा हाथ दिखा, you are a very strong man, हमको तुमारा आवाज सुनना मनता है, आवाज दिखे जेंटल्मान, my best friend is going to sing for you today, his name is, क्या है, आवाज आवाज, आवाज आवाज, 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 आ है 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 बड़े लोग है शैद नौकरी का चकर चल जा है मैं पुझें, मत कर, चाबज, चाबज, आभाई, अभाई, भाईयो, लेडिस एन चल्टरमेन, अभाईदा मेरा यार, चाबज, चाबज, आभाई, आर केस्पर, लेडिस, हुआ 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 फर्माया के पैरों पे अपने खड़े हो के दिखलाओ फिर ये जमाना तुम्हारा है जमाने के सुरुताल के साथ चलते चले जाओ फिर हर तराना तुम्हारा फसाना तुम्हारा है अरे तो लो भाईया हम अपने पैरों के उपर खड़े हो गए और मिलाली है ताल दबा लेगा दातों तले उंगलियां ये जहां देखकर देखकर अपनी चाल भाबा भाबा धन्वाद के पग घुंगरू के पग घुंगरू बाध मीरा नाची थी के पग घुंगरू बाध मीरा नाची थी और हम नाचे बिन गुंग दू के के पग गुंगरू बाद मीरा नाची थी वो तीर भला किस काम का है जो तीर निशाने से जूके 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 रे के पग गुंग दू पग गुंगरू बाद मीरा नाची थी के पग गुंगरू बाद मीरा नाची थी पग गुंगरू बाद मीरा नाची थी पग गुंगरू बाद मीरा नाची थी आप अंदर से कुछ और बाहर से कुछ और नजर आते हैं उम्र गुजरी है सारी चोरी में सारे सुख चैन बंद जुर्म कीती जोरी में आपका तो लगता है बस यही सपना राम राम जपना पराया माल अपना वतन का खाया नमक तो नमक हलाल बनो फर्ज इमान की जिन्दा यहां मिसाल बनो पराया धन पराई नार पे नजर मत डालो पुरी आदत है ये आदत अभी बदल डालो क्योंकि ये आदत तो वो आग है जो एक दिन अपना घर भूँके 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 रे के पगगुंगरू पग घुंगरू बाद मेरा नाची थी नाची थी के पग घुंगरू बाद मेरा नाची थी के पग बाद मेरा नाची थी के पग भाद मेरा नाची थी दुतστवर के पग दुदो मेरा। मौसम इश्क में मचले हुए दिल को लगता है के दो जिसम एक जान है हम ऐसा लगता है तो लगने में कुछ बुराई नहीं दिल ये कहता है आप अपनी है पराई नहीं संगे मरमर की हाए कोई मूरत हो तुम बड़ी दिल कश बड़ी खूब सूरत हो तुम दिल दिल से मिलने का कोई मोहूरत हो प्यासे दिलों की जरूरत हो तुम दिल चीर के दिखला दू मैं दिल में यही सूरत हसी क्या आपको लगता नहीं हम है मिले पहले कहीं क्या देस है क्या जात है क्या उम्र है क्या नाम है अरे छोड़िये इन बातों से हमको भला क्या काम है अजी सुनिये तो हम आप मिले तो फिर हो शुरू अफसाने लैला मजनू लैला मजनू के के पग घुंगरू बाढ़ मीरा नाची थी और हम नाचे बिन गुंगरू के के पग भुंगरु बान्द मीरा नाची थी के अरजुन पूरा अरे नोकरी पक क्यो हो गी अरो तो जागी अभी इंटर्वु चाल ले जाएगे मने सब कुछ चमा दिया तहले ज़िए घवराईयो बिल्गुल मत मनेजर कुछ नहीं बूजे सरवड कवाब देना, वो एक बूजे तू दस कवाब देना, हाँ? तब यह बिल्कुल मत आज़े जहेंद बाबो जी मत वरत धिमा खराब होगे यह किस चीज को ले दो लो कल लो बात बाबो जी हम चीज नहीं है मारा नाम अरजुन सिंग, वल्द, बीम सिंग, वल्द, दसरग सिंग है लखणपुड गाहों के रहने वाले इंटर पास हैं गाहों में सबसे अपल नमबर आये थे मारे गाहों में मारे दद्दु और महीं सरसे जाधा पड़ें बाक्की कोई को चोती पास नहीं पहले मारे दद्दु ने उमको तीन भातने उसर पहले पाथ पराई उड़त पराई द्वारत पहलें रखना डूसरी बात जिसका नमख और हमकिना पिछला लिकरना ठीसरी बात अन्या के सामने सर नहीं जुकाना मारे ददु ने ठीक ताय के नहीं का आणा बड़ाः नलीच बारा प्याएव नाहारो आप होआगा! अच्या का विज को बारम को बारम को बारम कोदोए इसले इस बेरा है ओ कर र प्या लाव 1729 जा कि अच्छा मुश्लीक अंच्छा ऑंसेल चर्विया मर्डे tells Gaur आजिया लुट आ लागाइक्ट रागड इंक लाहाइक्ट पासिंपहा फ्हाना और लुट रहाइक्टो राओ ठाला। इसलिड़्य वैंति हो फ्हाना बॉटवा कर फ्हानेश साले कर आइ अरा थ। वोच्छिटी साथ हैं ऑलक अगांगे बांव कैस्टान जर्म साथा हैं या वाम काल जर्केजर घौस्ट मुचिट दीन अगां तीए हैं उड्व झाल इनका मतलब है कि इन्सी कॉमन नौलेज पर आपको को स्पेशल कमेंड करना है? नहीं, नहीं, तुमारी जननल नौलेज और अंग्रेज जी तोनु बहुत अच्छे है, Mr. Arjun Singh, वाल्ड, भीम सिंग, वाल्ड, दस्वर्ण अच्छे है, वाल्ड, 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 मैं धर्ण सबस्क्रान करता हूँ, जाएँड, जाएँड. जाएँड, यह सर, कोई नया अद्मी है, ट्रेनी, ओके सर, मैं समझा दोंगी, ओके सर, मिस्ट पूनम यह है मिस्टर अर्जुन रंजी दावू ने आपके पस मौकरी के लिए बेजा दिल को लगता है के दो जिसमें एक जान है हम ऐसा लगता है तो लगने में कुछ गुरा ही नहीं ओवाई रह मिस्ट पूनम रंजीत बावू ने आपके पस मौकरी के मुझे पता है लेकिन आप यहां काम करने आए है आप तो इतना अच्छा गाते हैं पर गाना गाने के साथ साथ खाना खाने की भी जुरूत हो है और खाना खाने के लिए काम की जुरूत हो है आईए न मैं आपको समझा देती हूँ आईए लगता अपने यार की नौकरी और छोकरी दोनों पक्ती होगी यह है तुम्हारे फ्लोर का स्टोर रूम यहां से यह साथ चादर, तौली और नापके इस लेजा कर रोज सुबह तुम्हें हर कमरे में बदलने होंगी रोज सुबह? हाँ यहां के लोग तो बहुत गंदे हों है जी मतलब यह के यह लोग ऐसा के काम करें कि रोज सुबह चादर, तौली बदलने पड़ जाए यहां से चले अर्जुंक्री, यह तुम्हारी बैटने की जगे ओनम जी मारा ओदा के होगी? ओदा? मतलब मारी पोस्ट के होगी? पोस्ट? यह टेलिफ़न सुनना यह बोट देख रहे हो? जिस नंबर की घंटी बजेगी इसमें चले जाना और बड़ी इज़त से पूछना मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? बजी जैसे यह बजी प्रिक सिक सिक चलो मेरे साथ मैं तुम्ही समझा देती हूँ लोगों से कैसे मिला जाता है वैसे इस रूम का आदमी अपने नंबर के मताबिक है चलो अरे वाह ये बजली में से चान कैसे निकलाया हम तो आपकी सूरत देखने को तरस कहे थे अब देख ली ना आपने मेरी सूरत पताईए मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ? वैसे तो आप बहुत कुछ कर सकती हैं मगर फिलाल यूँ ही खड़ी रही है ता कि हम आपका दिदार करते रहें मिस्टर मैं आप से पहले ही कह चुकी हूँ कि आप मेरे लिए सिर्फ एक नंबर है सिक्स, सिक्स, सिक्स और मैं इस होटल की नौकरी करती हूँ आपकी नहीं, समझे? अरे, अरे, आप जाता रही है हम तो आप के लिए नहायत खुबसूरत तोफल आए थे देखे ये कितनी खुबसूरत नहीं इसे पहन कर दिखाए मेरे सिवा आपकी और भी बहुत सारी बहने होगी उनको पहना दीजी आपको दुआई देंगी और और जो थारी पहेंडना होए न तो मातो होएगी उसको दे देना मरते दम तक दुआई देगी समझ गए मिस्टर तीन छक्के चलो फूनमजी और इस कमरे का तुभे खास तोर से खयाल रखना है क्यों किसी खास आदमी का कमरा है क्या हाँ बहुत खास इतने खास आदमी का कमरा है कि इस शहर के तमाम खास आदमी इनके सामने आकर आम हो जाते है मगर ये खास आदमी है कौन राजा बाबू इस होटल के मालिक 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 के लिए तो मारी जान हाजिर है जिगर हाजिर है उनकी खिदमत में तो हमारी उमर हाजिर है, ऐसा सजा के रखेंगे कमरे को, कि भारा सजा सजाया होटल एक तरह मालिक का कमरा एक तरह, हाँ, मगर मालिक हैंगा, गुदुदेश में रहते हैं, अच्छा, वो रहे उनकी तश्पीर, जैराम जी की मालिक, गुद मॉर्निंग रा इस बार भी एकमपजिशन तुम ही जीतोगे, माथ रंकर, आपको तुसर यकीन है, लेकिन मेरा दावा है कि इस बार भी इस कमपजिशन मेरे सवार को नीची जीतोगे, और एक बार तर मेडल लेकर मा के कदमे में रग दोगे, ओ आम शूर, येस मिस्टर रंजीद, तुम र इस बार धी, तुम झाए, तुम रग शुर परलिए, और ये ज्कीन मर झाल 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 झा आपन वाला पीजएफ जुमान जल्चे ell even Clay Clay जरो जिल्जपन इपस्ध कीव जिपस्ध चिप्टिए यह कौन लोग ते राजा बिटा जो तुम्हें जान से मारना चाहते थे माद और अंकल आपके हर सवाल के जवाब इस चिप्टि में सावित्री यह माद अंकल आप चुक्टियों है यह बाद बता है यह माद अंकल क्या कोई मा कभी अपने बच्चों को मरवाना चाहिए तुम्हें यह जानकर दुख होगा बेटा सावित्री तुमारी मा नहीं क्या राजा बिटा सावित्रीन तुम्हें पाला है ओ सिर्फ पाला है अब सब समझे है राजा बिटा तु तु इस तरह इस क्यों रहा है वाद अंकल हम उस मां से फॉरण मिलना चाहेंगे जिसके खून का रंग भी उसके दूद कितना सफेथ हुचगा आप फॉरण चलिगां बेश दीजे कि हम वहां आ रहे हैं सर परसों बाद मेरा बेटा हिंदुस्तान आ रहा है इंचे दो दिन की छुट्टी चाहिए जाए पनी पर शुक्रिया आरे भाई क्या कर रहे हो जल्दे करो ना जी मालकुल यहां आने पर उसे किसी चीज की कमी महसुस नहीं होनी चाहिए जी मालकुल जी मालकुल माजी एक बात समझ में नहीं आई इतनी बड़ी है आपकी तो आपका बेटा महल जैसी हवेली छोड़कर होटल में ठरेगा मेरा बेटा जरा मूडी है दुनिया से निराली हरकती करता है बिना बंदुक लिए शेर के शिकार पर चला जाता है हाँ जब बरफ पड़ रही हो तो सारी दुनिया घर में बैठे कंबल यह काब रही होती है और यह बाहर बैटकर राइस्क्रीम खाता है मा जी आपके बेटे के शरीर के ऊपर ले हिस्से में कुछ गड़बर है क्या गड़बर नहीं मैंने कहा ना जरा मूडी है इसलिए सोचा आदी रात को उटकर कहे मा मुझे होटल जाना है तो फिर कहें क्या हम तो कह रहे हैं राजा और मैं घरवाले रहते हैं और हम तो बचकने वाले लोगों में से और बचकने वाले लोग पोटलों में से वह रहाई कहां सकते हैं राजा बेका पसपस मैं जयादा जोर्ट नहीं परना दम निकल जाएगा जार Weihnachtे बात है मात अले लगे तो दम निकल जाता है मिलावट का जमाना है मा हर चीज में मिलावट है दोस्ती में, प्यार में, महबत में और मम्ता में राजा, ये तू केसी बाते कर रहे है छोड़ न मा, अभी तो आप कहने देगा हम बहुत मूडी है जर कोई बात नहीं लोगों की बातों की परवाद नहीं किया करते ये लड़किया कौन है ये दोस्त है, दोस्त दोस्त? हाँ, मा, दोस्त क्या मा के इना दोस्तों की जिंदगी बेमाने है चार दिन की जिंदगी है हद खेल के गुजार लो आन जाने कब महत आ जाया है और फिर अर्टी उठाने के लिए कुछ दोस्तों का होना बहुत ज़रूरी राजा, अर्टी उठे तेरे दुश्मनों की तुसे क्या हो गया है इतने बर्सों के बाद पेटा माँ से इस तरह मिलता है क्या वेदेश की हवा अपनों को इतना बदल देती है बोल, बोल कमाल है हम हिंदुस्तान इतने सालों बादा है और हमारा स्वाज़त आशों से किया जा रहा है कोई बाद में लेट शेंदे सब्स कल तेरा तारीख है हमारा जनम दिन है बहुत ही मन्हूस तारीख है लेकिन क्या तरह है हम मजबूर हैं और फिर जनम दिन तो मनाना ही पड़ेगा एक बाद बताई है मा आप हमारे जनम दिन पे हमें क्या तोफ़ने बोल बेटा क्या चाहिएती फिर िब सब कुछ तो तुम्हारा है यह तौम जानते हैं कि यह सब कुछ हमारा है और हमारे बाद तुम्हारा। राज है। ए네! आपती तारीख? जी तारीख तो बड़ेों के कीजाती, मैं तो बहुत चोटा हूँ तो क्या काम करते हूँ? आपका नोखर हु मालिक आपका है, नमक हलाल है, नमक हलाल? जी मालिक. ये नमक को क्या है? जाके नमक हलाल रहते हैं। को दुन्या है। और लोक अपने आपने फैदे के लिए मौका पाधे ही आद्मी हलाल कर देते हैं। अच्छा भाई, Mr. नमक हलाल, आप ममाई काम करेए। जी मानिकौई.... चार शांपेन बॉटल्स चिल कर देए। चिल... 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 मेरे नाम रंगीत है। मैं आपका मैंनेजर हूँ। मेरे मैनेजर हूँ। माँ बेटे का रिष्टा हमारी समझ में कुछ आया नहीं। तुम्हारी माँ है। नहीं मालकिन। तो फिर तुम इस रिष्टे को समझने की कोई जरूरत नहीं। तुम अपरे काम से काम रखो। मेरे बेटे को किसी चीज़ की शिकारत नहीं होनी चाहिए। समझे। जी मालकिन। सब्सक्राइब काम से नहीं चाहिए। जल्दी काया की मैंचर जाब। मेरे पादा होने में अभी कुछ पॉने थीन मिनित आख दिये। पॉने थीन मिनित यू हम को गरता हैंगी। चलो और चली में आता हूं। कि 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 अ कि यह मेर्स कुट्टों की भी पादी आ पडिए अधि-टों की बड़िए या रखना चरह आज पर लुए अपनी सब्सक्राइब था उप्सक्राइब यह सब्लानेतां इसी सब्सक्राइबी वरकाशव that's common बेजाएства जणम दिन हमारा मनाए जा रहा है यह की यिईjas चो सहरे काशनीं है हुआ कि मुझिजर अप09 यूदिन प्षा ऐ grants और जाए है लेक। आशेए लेकिन हम लेकिन मालिक इसका तुमरन दिन हो गया है क्या हुआ से इसने आपके जनम दिन का केक खाया और आप लोगों ने मेरे कुट्टे ने उमाग डाला हाँ केक ते भी जहर सी तस्किया नाज जहर एक ये आप पार्टी में कुट्टे में लाई चाह अच्छा हुआ ये केक पहले कुट्टे ने खाया वर न मैं इस केक वाले की दुकान拐 ज़ा जोगा उसे पULEISH का हावाले कर ज़ूगा उसके बाल बैजचो को निराफ कर ज़ूगा इसस research manager उससर ने मर गया है इसका मतलब ये नहीं के अब आप कुट्टे की तना भ॥न रेंगें sorry sir इस केक कोडर किसने दिया था? मालकिमेट सर्व मतलब मैरे सर्व आप इस ओर्टल के मैनेजर है? यस सर्व अच्छा मैनेजमेंट है आपका थेंक यस सर्व शार आप स्वारी सर्व यह फोरन दुसरे केक का बंद बस दीजिए और पुरा इंतजाम मेरे कमरे मोहना चाहिए और सुनो अपके केक कुट्टा नहीं खार गारा आप खाए फिर हम खाए नो सर्व यह यह सर्व यह नहींगा माम आने कहा जाना यह तारीक पड़ी मनुस होती है यह केक कुट्टे को मानने के लिए नहीं हम इप कुट्टे की मौत मानने के लिए बनाया गया थी खर कुई बाद मी हम तो गिलाज से इस सर पर कफिन मानते आया थी अम आन चेट आप इस नादें चेट आप अज़िवर्यों लेसर फ्मान The body continues in my room आई आई ये सब लोग मेरे कमरे में आई ये Come on रूए मत माजी दुश्मनों ने चाल तो बहुत उंची चली थी मालिक को मारने की और आपको बदनाम करने की लेकिन जब तक वो मालिक है और आपका ये नमख हलाल नौकर जिंदा है आपके दामन को दाग नहीं लगने दूँगा माजी मेरी अपनी माँ तो नहीं है आपको ये अपनी मासमान समझाए आपकी कसम माजी जिन लोगों ने ये चाल चली है चाए वो पाताल में ही क्यों न चुपे हों एक दिन उन्हें आपकी कदमों मिलाकर रख दूंगा अब आप रोहिए मत पाजी मैं आपके सामने हाथ चुड़ता हूँ तो ये मत पाजी क्या मतलब है तुम्हारा मतलब साफ है में साफ अंदर जिस माल पे हाथ साफ करके आ रहे हैं आप वो सारा माल सबाई से मेरे हाथ में रख दो तुम क्या समझते हूँ मैं चोर हूँ चोर नहीं लुच्ची हैं आप देखाला माले का माल वाना एक हाथ दोगा सारा डिपार्टमेंट हाथ में आजएगा समझेगा अचुन जेंग क्या स्वोर है तुम मालिक ये तेखे न राजा बाबू आपकी होटल का नौकर मेरी इज़त पर हाथ डाल रहा है मालिक ये वर्दी आपकी है नौकरी आपकी है वफादारी भी आफी की करना इन तीनों चीजों ने मिलकर हमारे हाथों को बांट दिया है आप रन्ना हम भी वह हाथ दिखाते हैं कि आपसी इस से लड़की के लिए आपने मुझ पर हाथ उठाया है उसके हाथों का कमाल भी जरा देख लीजे आप इस दुनिया में लोग कपड़ा चरीर चुपाने के लिए इस्तमाल करते हैं लेकिन आपके चाहने वाले चरीर दिखाने के लिए और माल चुपाने के लिए जारे और जुन से हाँ जा रहे हैं अगर हम तुम्हें रोगना चाहें तो नहीं राजबाबु हम नहीं रुकेंगे राजबाबु इतने बड़े हो गए हमारे दद्दू ने आज तक हम पर उम्ली तक नहीं उठाई और आपने उस दो कौडी के लॉंडिया के लिए हमको चाटा मार दिया राजबाबु ये तो हमारी शराफत थी कि हमने उसका जवाब नहीं दिया वरना हमारा हाथ भी उट सकता था ये तो बीच में आपका वो नमक आ गया है इसकी आप कीमत नहीं समझते हैं और ऐसे भी र ताज माह मा तो सिर्फ जम दोती है ना लेकिन जिंदगी देती है पलने वाल मागवान krishna को भी देवकी मा ने बादा किया था लेकिन पहला था यशोधा माने इसलिए यसोधा मा का यश देवकी मा से कहीं उचा है है हम तो सिर्फ इंसान है राजबाबु दॉलत करिए वो म मेरे मरने से उसके स्वाए और किसी को फाइदा भी तो नहीं हो सकता और गॉल मानना चाहेगा मुझे पहले भी बहुत हमने हो चुके मेरी जानवा याद करो अर्चुंसी, वो जहर वाला केक पर तुम कुछ नहीं समझोगा अर्चुंसी मलक मलक, हमारी समझ में कुछ कुछ आ रहा है कुछ कुछ समझ में आ रहा है, मलक कहां जा रहा है हम कहीं नहीं जाएंगे, मलक अब हम कहीं नहीं जाएंगे जब तक हम उस कौन का पता नहीं लगा लेते जो आपकी जान लेना चाहता है हम कहीं नहीं जाएंगे आज से तुम अपने आपको हमारा नौकर नहीं तूस समझाओ नमस्ते चलिए पुनम जी मैं आपको घर चोड़ दूँ क्यों क्या आज मैं अपने घर का पता भूल गए हूं या आप मेरे घर का पता जानना चाहते हैं जी जी नहीं है ऐसी कोई बात नहीं है अगर ऐसी कोई बात नहीं है तो आप क्यों मेरा टाइम वेस्ट कर रहे हैं कोई मेरा इंतजार कर रहा है समझे आए ब्रसाथ का मासूम है आपको घर तक लिफ्ट देदे मुझे आपके लिफ्ट की जरूरत नहीं अरे आपको तो नहीं मगर मुझे तो है कभी को बाहर जाने मन कुछ काम दूसरों के लिए कर लिया करते है देखिए मूह समाल कर बात कीजिए अरे मुझे तो संभाले मगर दिल को कैसे संभाले आओ आओ शाबाओ नहीं जोड़ो अरे पुलंग तो नहीं आपको ये क्यों मार रहा है आपको मारना था अपनी छड़ी से घुमा गे उसको मेरी पुलंग को बचा लो पुलंग पुलंग तुम ठीक हो न पुलंग हां मैं ठीक हो तुम ठीक हो न कर दो कि अ झाल आव फिल्जता जर्भ फदित फिता शचनग को शवदक्स भीज़ दिम फित yes झाल फिता जड़ा हुएएएएएएएएएए मुआखएएएएएए एज कर से पिता याहा हुएएएएएएए अब आए खाबू मैं लड़की चपके लो तोट डाला खंबा अब तो मुनस्पल्टी वाले भी मा रहे हैं पट केंडेस अरे रेडी लेकर कहां चले जा रहे हैं अच्छा वहां जा रहे हैं चले चले जाओ सारे संत्रे खराब आएं क्या है अच्छा आजा यह थापू नत्थूलाल जी यह नत्थनिया वही है न अब मैं इसे आपके पहना दूँ या या आप साथ साथ औरे इतोरा पड़ रहे आईये आईये अंदर आईये यह हमारा गरीब खाना है हम गरीबों का घर है पूना यह पहली दफा हमारे हां आये हैं इनके लिए कुछ चाय पाने वग्यरा कब बंदो बस तो कर अब ही लाती हूं भाया आये अंदर भाया आईये अंदर गॉर्शा देखे मैं चलता हूं जहिए न आप चाय तो पिकर जाएए जी वह अब त्रुपति हो गईये अब कुछ क्कॉप्र गयने जाए जाएगा आप, आप बैठी, जी, बैठी ना, उन्हाम जी से कहिएगा, मैं फिर कभी होगा अरे, ये अच्छानक चले क्यों गए? पता नहीं, पर लड़का बड़ा अच्छा है हाल अरे, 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 ना, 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 ना! कर दो कर दो आज रपट जाएं तो हमें ना उठाईयो आज रपट जाएं तो हमें ना उठाईयो बरसा तुने थी कहां बात ऐसी पहली बार बरसी बरसात ऐसी बरसात में थी कहां बात ऐसी पहली बार बरसी बरसात ऐसी कैसी ये हवा चली पानी में आख लगी जाने क्या प्यास जगी रे भीगा ये तेरा बदन जगाए मिठी चुभन नशे में जुमे ये मन रे आहा हो में मुझे भी ये होश नहीं आज आहा हो हो आज बहक जाएं तो होश ना दिलाईयो होश जो दिलाईयो तो खुद भी बहक जाईयो आज रपट जाएं तो हमें न उठाईयो कर दो हमें तो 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 हमें त बादल में बिजली बार बार जम की, दिल में मेरे आज पहले बार जम की हसिना डरी डरी, पाहों में सिमट गई, सीने से लिपट गई रे तुझे तो आया मज़ा, तुझे तो सुझी हसी, मेरी तो जान पसी रे जाने जिगर किदर चली नजर चुरा के, आहा ओहों, आहा ओहों बात उलच जाए तो आज न सुलच जाए ओ, बात जो सुलच जाए ओ, खुद पर उलच जाए ओ आज रपट जाए तो हमें न उठैयो आज जाए उलच जाए न सुलच जाए ठाइए और चक्जीआ गूद टुझे जाए ज़िग्र हमेंगं lay सब्सकत्रा देए धिगर Kَ जाए भाए जाए जो जाए फग जाए पादल से छमठम शराबर से समरी घटा से शबाबर से गुंदों की बजी पायल घटाने छेडी घजल ये रात गई मचलर दिलों की राज खुले पिजा में रण घुले जवा दिल खुलती मिले रे हो ना था जो हुआ वही अब डर ना क्या आज ढूब जाए तो हमें न बचाईयो हमें जो बचाईयो तो खुद भी डूब जाईयो आज रपट जाए तो हमें न उठाईयो आज भिसल जाए तो हमें न उठाईयो शचीराएं अन्दा क्या दिखाय नहीं देता के हम लोग मालिक मालिक आप आप यहां है वा वा अर्जुन सिंग मज़ा आ गया कुछ कसर बाकी रह गई हो तो पूरी कर लो नहीं मालिक जो बाकी है वो तो अब बाजे गाजे के साथ ही पूरी होगी चलन तुम्हें छोड़ देते हैं को बाज़न को चानाँ अधाने को बाज़ को कि अधिए हैं आप यहाल मारे रास्ते का बनता जा रहा है ऑजिसने को पीचा है उसने जहर वाले के ते ते लाज कुमार को बचाता को बचाए जो धाल बनकर सान्याल के सामने खड़ा हो जाता था लगता है भी से जनम दे लिया है तैड़ी प्लीज रिलाक्स आफिकर मत कीजिए अब की बार मैंने ऐसा प्लान सोचा है कि राज कुमार को और जुन सिंग का बाप भी नहीं बिचा सकते अपने प्लान को अपने पास रखो बेटे और मेरी बात सुना हूं देखो मैं कितनी आसानी से राज कुमार को रास्ते से अटाता हूं जो तलवार से नहीं मरते वो प्यार से मर जाते हैं मैं संदा हैं डैडी बेटे मैंने ऐक ऐसे फूल के बारे में सुना है जो हार बनकर गले में पढ़ जाए तो फांसी का पंदा बन जा रहे हैं क्या हैं फिर किसी को बरबाद करना में बरबाद नहीं आजाग करना है या मन बरमत हां बेटी किसी को जिन्दगे से आजाग करना है यू मीन जाने क्यों ममी पहले तो आमने कभी ऐसा नहीं किया, अब करेंगे मैं जाने क्यों ममी अब मुझे डुबते हुए सूरज से डर लगने लगा है बेटी, आज डुबने वाला सूरज कल फिर निकलेगा चलो जाने के तैयारी करो सर्फ, यह दुनिया की मश्यूर कैबरे आर्टिस्ट है जिस होटल में परफॉर्म करती है, उस होटल की किसमत खुल जाती है अब यह हमारे होटल में आ रही है, बस समझ लेजिए हमारे किसमत भी खुल गई अब आपने जिस्म की नुमाइश करके लोगों का दिल भेलाने वाली हमारे होटल में नाचेगी और इसके नाचने से हमारी किसमत खुल जाएगी यह सर्फ, अरे लानत है इसकी खुद वर तो एक नाचने वाली के इशारों बर खुलें वह आएगी, नाचेगी और चली जाएगी, संचेए अब आपी चली जाएगे मैं था इसी छोटी और गटिया बात करके आप हमारे सामने चोटी और गटिया नजर आने लगे हैं चली जाएगे जायए दो इस्क्यूज मिए सर, लेकिन वो आचुकी है कौन ना चुकी है सर मिस्स निशा लेकिन उसके आने से आप उटे सीधी की हो रहे हैं मेरा मतलब था कि आप एक बार उन से मिल लेते हैं लगता है कि जो अकल के सबक हम आपके सिखा रहे थे वह आपके पल्ले नहीं पड़ा ऋटेसर भी ल मतलब था रहे हैं एक कुछंग सब्सक्राइब प्सक्राइब करने हैं भी लुड़ांयद ख फ्रिटली सायव मृइं अठीं साइज्टा के वो, भ 1990 का रख क्वास, के अ कि अ दृःस्ते चार्णा में को जब कर तो में करेंग Himalida कि डग का जड़ में महीडे बन अधी उम्हीड, और है अटेजल इप किरी अधे जैब करण जाये किसी के रूआ ने से पहले आने के बाद त्या करना चाहिए मगर मेम सहाब, जो दर्वाजे पहले से ही खुले हूं, वो खट-खट आये नहीं जाते हैं और फिर, हम दर्वाजा खट-खट आते कैसे, हमने तो ये पकड़ रखा अपने हाथों ये क्या है? गुल दर्साथ किस के लिए? आपके लिए? किस ने बेजा? मालिक ने तुम्हारे मालिक को इतनी भी तमीज नहीं कि किसका स्वागत कैसे किया जाता है? खुद नहीं आये, नौकरों के हाथ फूल भेजने से फूल की खुश्बु कम हो जाती है कि? ये लिजी, पूरा गुल दर्सा है, वहना आजकर लोग गुल तो भेज देते हैं, नीचे से फूलड़ से वढगारे मिया ओिए ना खुबुा सरक्षम अवाराक। समारी और्य है आए ये उ से प्ने मेल को इढ़ने मिये मिये जए जये एला है जये झाल हो आए एकिए जये हो एंग हॉ एक्षमेस जये जए एकिए अच्छा और साथ में ये चिट्थी जी आपकरी मलिक चिट्थी साला साल की तलाश के बाद संदगी के चमन से चांटे हैं आपको चाहिए तो पेश करूं मेरे दामन में चंद कांटे हैं आपके पास ठांटे क्या युद्रीयों यह ःदां आ तो आमें पशंद स्थी जी मालिक तुम तुसे मिलकर आ रहे हुआ कि मालिक तखने में तो और तक्छी मालिक घच division अचर्ण कोश्यं अब बड़ेवस्का, बोड़े मले, बोड़े तूबादेज सार्टार्टार्टार्टार्टार्टा रड़े जे रड़े का तूता है हलो, I want to kill you, I will kill you झाल झाल हसीन दिल रुबा, मिले तो दिल जमा, निजार हो गया आई, आई, दूर से देखो, देखो, दिल रुबा, ऐसी, ऐसी, तरत, तरत, खाई, आई, बेजुबा, दिल ने, दिल जमा, निजार हो गया चोटी ये कैसी, अरे वो, मिले नजर, अरे ये, हुआ हँआ, हसी, नजर नजर में ये, समा कदल गया चलाया तीर जो, मुझी पे चल गया खजब हुआ, ये का हुआ, ये कद हुआ, नजानू में नजाने भो जवाने जन मत, हसीन दिल रवा, मिले तो दिल जमा, मिसार हो गया शिकारी खुद यहाँ, शिकार हो गया ये क्या सितम हुआ, ये क्या सुलम हुआ, ये क्या खजब हुआ, ये कैसे कब हुआ, ने जानु में, ने जाने भूँ हुआ, ये क्या सो, ये क्या सुलम हुआ, ये कैसे क्या सुलम perpetrator कें, रख़। होता है देखो कातिल कातिल जाने मन कैसे होता है देखो अरे वो मिला सनम अरे ये हुआ सितम वो दुश्मन जाना दिल्दान हो गया स्याद का खुल्द से प्यार हो गया हजब हुआ ये क्या हुआ ये कब हुआ ने जानू में ने जाने भूआ जवान जाने मन हसीन दिल रुबाई मिले तो दिल जवा मिसार हो गया शिकार फुद यहाँ शिकार हो गया ये क्या सितम हुआ ये क्या सुलम हुआ ये क्या सब हुआ ये कैसे कब हुआ नजानु में नजाने वो प्राइब प्राइब जूट मूट आपकी तारीफ का शुक्रिया अदा करके बातों का सिलसिला अगे बढ़ाना नहीं चाहते सच तो यह है कि मैं वाक़ी बहुत अच्छा गाती मुझा आपको आपके कमरे तक छोड़ने वाले कभी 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 कमरे के अंदर तक आजाते हैं मैं के लिए रहने की आदी में कोई और आजाता है कमरे में तो गुटन सी होने लिगती है आपके मैगजीन या न्यूस पेपर के लिए मेरा इंटर्जू लेने आए मैं तो बस यूई बचला ना ना पूछे तो बहतर होगा मैं आपके होटल में जाना गाने आएगा अपनी सुवावर शाम का राज बताने ने जाने से प्रेले घुदना है या शुब रादी नहीं बोने अगर रातरी शुब होती तो जरूर कह दोती लेकिन कौन जाने आने वाली रातरी शुब है या शुब मलक अबको इसकी सखती आएगा मलक अएगा अएगा शुब कुछ देखाई मालिक उपकी नहीं डेखा नहीं कर दोड़ने कुछ देखा मालिक तो मैंने तो वह देखा जो देखने वालों ने भी नहीं देखा या copy यही तुम्हान कर लिदे जरृ खैर वंग या निज़िय। हिनल मदश यही कर और सिद्द मेर्य मां कर लिया करव on tänके गया है यही तो हम कर रहे मँदम पून के जो हम कर रहर है और जो हम कर रहे और हाँ , हाँ , हाँ , हाँ तरह बेडरेट, इस बत्रजी प्रशा इसफर वीरे माफों, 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 मुईरी मुद्सृटए मुद्स्या ? इस तुम्हारे ब्यूटिफुल चेरे के माफिक ब्यूटिफुल कमरा मंगता है जूइया। कभी हमारे पों पढ़ता है कभी अमारे जले पढ़ता है चीटी इस होड़ों में हर में आनЕ वाले के साथ अवाले यहीं जले पढ़ता है यहीं पढ़ता है लेड मुझा लेडी लोग नहीं सORी सर्टी… क्या कर रहे हैं अरे दद्दू मैं हूं अरे वो तुमैं कर देखी रहा हूं के तू है तू तू मगर क्वेश्टें यह और क्सरा दू मैं थारा पोता धदू मोंकी कजो बात करता है फिर तू पृचपड की दर गई अरे मदाग छोड़ोने दद्धू अभी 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 घार हो क्या है? जाओ ओ यू मेन विल्लेज ओ इडियाट तुम्हारा चश्मा के दर है हम तुमको विल्लेज वाला नजर आता है हमारा समान विल्लेज का है हम इंगलेज, फ्रांस, जपान, इटली थे होकर सीदा हिंदूस्ताना है संदा चलो चलो जाओ हाँ सुटी हमने तुमको दिल्ली से इस होटल का बुकिंग कवास के टेलिफून किया ए दद्धू बहुत हो गया ना मदाग छोड़ो ना अजू ए छोड़ा आओ, इडियोट तु पिय हुए है, क्या पागला है पिय लगान करता है सापिटर्चन, क्यों बीच में तमाशा करते हो अरे तवासा मैं का कर रहा हूँ जी, तमाशा तो ये कर रहे है कपड़ा बदल के भाल काला करके कोई आदमी बदल सकता है क्या, ये मेरे तद्दू है अरे वाद दद्दू, मैं किसी का दद्दू नहीं कहता दद्दू, कौन दद्दू, मैं तमहरा दद्दू ना, किसी का दद्दू, तु समझो मेरा मतलब है कि तु समझा प्रसाद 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 अम क्या मंदिर से आजो मारा प्रसाद बात है तू चलो लिखो हमारा नाम चैन फ्रासिस्कोग आलबर कॉंटीनो डिकोस्ता रोडरिक खेली जी से आपका रूम नमज 616 अर्चुन ये तुमारे फ्लोर के महमान है जरा इनका सामन ठालो तो जहां मैं हूँ उसी फ्लोर तो ये भी रह गा ओ मिस्टर इस अँड में अगर तुमने हमें दद्दू कहा तो हम तुमको ऐसा बोलो देगा के तुम्हारा ददू को पनादेगा संगे समझ गया तद आए तद ना आण गया puppy बाइब uhhh बाइब जर्णल इंध जितैंक59 यहां्ड पंड-Rय मुम्राप्षक मुखी धरा जितो को बाइब न न० जल घजत Ni करते हो कमर किसक जाएगा तो मुसीबत पड़ जाएगी अरे हमारा कमर किसक जाएगा नो नो इस टाइल पर छूकरी लोग मरता है तुम्हारे हुटल का म्यूजिक बहुत सच कलास है इस पर मां तो कमर हिलता है और नाई पाउं उठता है आप अपना सब्सक्राइब करोड़ों और रुपाएं हैं आज तक हमने वह नहीं चाहिए तो समान करते जिन्दक के जिए अच्छा है क्या है तद्दू यहां खाने के लिए क्या है यह पंजाबी पराठा है कश्मीरी पलाव है साथ इंडियन थाली है और लखनवी शमी कबाब है नो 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 हमको कच्छत पत्ती खाना नहीं चाहिए है हमको इंटल कॉंटिनेंटल खाना मांगता है काक्रफीष यह तिन पूदो भी बठर कि आमने को में है ती नम्मल कुमाई रूम चावे से बात कीजें और जो मंगवाना है तोनाथ जी चाय है कॉप्य है और लखीं लखी्ट है अrobi को दो नोर Л प्राइब नश्वार नाथ में सुनने के लिए लीचे पान बीडी की दुकाम है अब ये बेचवा देता हूं सुना बुद्धू नश्वार नहीं चाहिए मुझे चाहिए यंग रेच लड़की कि लड़की आपको लड़की को लुए इस अचया लाप अपने अपनी हालत को तेखे मैं आपकेस आपनी की आ कि म Apr concern Не matアम मैं वर्ठी कानाम नां लेक्र कि मेरे अपने अकल शकल बातशीट इसके हैं निइटाअद आप जैदे हढ़ो का वा रिष्टाभी बुद्टे शराभी बुदए बुद्टे अवाली बुद्टे लडगें भागरेमां बुद्टे मेरे सब्साय कभी नियु थातए भे सो झाल्य थार जाला है अरे वेट, राज के तीन बजे दरवाजा खटकटा रहा है कोई, यह होड़ा है, धरम शाला है, राज के तीन बजे है, यह ताइम है दरवाजा खटकटाने का, क्या बात है, तुम मेरे दद्दू नहीं हो सकते, मैं बोल भी हूँ, नहीं आप कोई एक्षिन मत लीजी, मैं भी आ रही हूँ, हाँ, अगर अर्जुन की तरफ से आपको कोई तकलीफ पहुची हो, तो मैं उसके लिए मा की चाहती हूँ, नहीं, मैनिजर को बलाओ, मैनिजर को, अगर आप उसकी कंप्लेंट कर देंगे, तो उसकी नोकरी जली जाएगी, ऐसे आदमी की तो नोकरी जानी जाएगी, नहीं, जी, मेरा मतलब है, आपके दिल में भी उसके लिए हम दर्दी पैदा हो जाएगी, ओ, तो तुम्हारे दिल में भी उसके लिए हम दर्दी है, जी हाँ, जी नहीं, जो दूसरों का दर्द समझता हो, उसे कौन नहीं हम दर्दी करेगा, जो इंसान अपने मालिक के लिए अप घ्रिकल तुमयां मांगते हैं अगर तने आंख निकाल और दे और कान निकाल का रांख पर लगा देगा अजवेरा, thank you, तुम जाओ अब हम तुम्हारे लंभू का शिकायत नहीं करेगा Thank you so much, sir ए, सुनो God bless you Thank you, sir Good morning, sir Good morning अरे वो आज तुम्हारा लंभू दिखाई नहीं दे रहा कोन वो अर्जुन सेंग साब? उसका तो आज जनम दिन है साब जनम दिन? आज उसका जनम दिन कैसे हो सकता है? वो सकता नहीं, साब है वो तो बड़ी जूमधाम से अपना जनम दिन आज शाम को मना रहा है कहा है? होटल के पीछे स्टाफ पार्टर्स में ओ, अच्छा तुम जाओ, जाओ मैं पूछता हूँ, अर्जुन सिंग कहां रहता है आपको भी बुलाया है जोलिम मैंने तुम्हें पटात मर्त में बोलेंग देती सिर्फ महबद करना, प्यार करना, इश्क करना, मोज करना, मा मत बनना तुम क्यों मा बनी, थारे बाप करा जए और मेरा क्या होगा, मुझे तो शादी करोगे न शादी, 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 एक बात कान खोल कर सुन लो जब तक गाओं में मेरा वो खूसट बुड़ा ददू जिन्दा है मैं तुम मैंसे किजी के साद भी शादी नहीं कर सकता एक बार उस बुड़े ददू को लुड़ा जाने दो बस उसके मरते ही उसकी सारी जायदाद मेरी हो जाएगी वो सब बेच कर मैं तुम लोगों के लिए चार माले की बिल्डिंग बरवाओंगा पहले माले पर जूली रहेगी तूसरे पर रानो तीसरे पर शीला चौते पर जवालो और ग्राउंड फ्लोड पर मैं सारा सिस्टम ऑटोमेटिक होगा जिसका जी चाहे बुला लो बस उस खूसर बुड़े के मरने तक सबर करो अर्क随 लुग कर लो बासा अरे कईसे नहीं लुड़केगा जिरूर करा अब शज्रूर वस्रू के אלा मुझान ऊपर वाले पर बरोसा है तुम सब मुझे पर बरोसा रखे हो राच तक मेरे दद्धू ने मेरी कोई और तुम लोगों को जगा करने का अजी का दिन मिला, अरे भूल गई, अरे भूल गई कि आज मेड़ा जनम दिन है यह इस पला को प्राइगा बिस चूलम ओwnहार आज को दारूंग मैं आहा आहँ तुम दारू नहीं प्योगे रहे कूँ नहीं प्योगा आजम पियेगा भी और फिलाएगा भी जोले तम जल्दी से दारू लाओ शीला तम सोडा रानो तम पानी और जमालो तम बर्राप जल्दे जारू तोडा पानी बर्राप जल्दी अरे सुनो भाई किसी का जनम दिन है उसको फुरूट खिलाओ, मककन खिलाओ, चूट पिलाओ, लस्खी पिलाओ, अरे भाई ये दार भाई भी क्या? लाटो मेल अरे भाई लाटो मेल अरे अरे कर दो पिली है चोरी तो नहीं की है थोड़ी सी जो पिली है चोरी तो नहीं की है ओ जूली ओ शीला ओ रानो जमालो कोई हम को रोको कोई तो समालो कहीं हम गिर न पड़े थोड़ी सी जो पिली है चोरी तो नहीं की है ओ जूली ओ शीला ओ रानो जमालो कोई हम को रोको कोई तो समालो कहीं हम गिर न पड़े थोड़ी सी जो पिली है चोरी तो नहीं की है कोई हम गिर नहीं है कोई हम गिर तो समालो मैं भी जानू पीना थो बुरी बात है कैसे न पी उप्यासी ये रात है मैं भी जानू पीना थो बुरी बात है कैसे न पी उप्यासी ये रात है उपर से हसिनों का हसी सात है ओ जूली ओ शीला ओ रानो जमालो हमें गोरी गोरी बाहों में उठालो कहीं हम गिर न पड़े थोड़ी सी जो फिली है चोरी तो नहीं की है तो नहीं की है मेरा है जमाने से अलग रास्ता मुझे भला दुनिया से क्या वास्ता हम से खफा क्यों लोग है क्या पता ओ जूली ओ शीला ओ रानो जमालो हमें दुश्मनों की नजर से बचालो कहीं हम गिर न पड़े खोड़ी सी जो फिली है चोरी तो नहीं की है अजर मर गवाई थोड़ा थोड़ा दिल पे है जवानी का नशा उस पे भिर नशा है ये तेरे प्यारे का थोड़ा थोड़ा दिल पे है जवानी का नशा उस पे भिर नशा है ये तेरे प्यार का थोबा ये नशे में नशा मिल गया शरावी शरावी निकाहे न टालो हमारे जवा दिल को यू न चालो कहीं हम गिर न पड़े थोड़ी सी जो पिली है जोड़ी तो नहीं की है ओ पुनो मेरी जा ये घुशा दबालो हमें तो सहारा कले से लगालो एं कहीं हम गिर न पड़े हम तो गिर पड़े पुनो जोली रवे अज़व जनम दिन मुबारिक हो अब बिन बलाए चले आए तुम्हारा जनम दिनों तुमने हमें ख़बर तक नहीं दी मालिक ख़बर तो मुझे भी नहीं थी लेकिन अब रखनी पड़ेगी मना रहा था जनम दिन बन गया मरंड दिन करने कुछ जा रहा था हो कुछ और गया मालिक ओए बाद यह प्रेम रोग है शुरू में दुख देता है और बाद में मालिक बाद में बहुत दुख था अरे तू रो क्यों रही है यह तो अर्गुन का नाटक था नाटक था लड़कियों के साथ नाच रहा था और आप कहते नाटक था यह नाचना गाना ही तो उसका नाटक था मेरे लिए मुझे जलाने के लिए मेरी असलियत जानने की कोस्तर रौड्रिक बनाँगा हूँ, Oo, j는 Bereich ना मैं到 Alberta हूँ ना रौड्रिक हूँ, मैं तो उसका का कंदू अ हूँ, तáchड़ू, हुँ, मैं उसका दादा हूँ, जे अनियुक्त म कंदू, मैं उसका सब कुछ हूँ, ईवल बढ़ापे係ल उपा हु, तो फिर आपने ये सब कुछ क्यों किया बेटी वो बहुत भोला है इस दुनिया की मुझ नीच को नहीं समझता है मैं उसे दुनिया दिखाना चाहता था उसे आपने पैरों पर खड़ा करना चाहता था हम एक दूसरे के बगार नहीं रह सकते लेकिन इस दुनिया में रहना है तो जुदाई की आदत दानने ही पड़ती फिर मैं और कितने दिन जी हूँगा मगर बेटी अब मुझे विश्वास हो गया है कि मेरा बच्चा दुनिया समझ गया है अपने पैरों पर खड़ा हो गया है अब मैं तुझे और उसे लेकर फॉरण गौँ जाओंगा और धूमधाम से तुम दोनों का ब्याद करूँगा जो घर अर्चुन का बगार सुना पड़ा है वो तुम दोनों के आने से फिर से बच जाएगा जीती रोगे पुनमधिदे पुनमधिदे वोच होटल में काम कर ला है लमब लमजाएगा वो बसके निचे आ गया अगया मेरा बच्चा यह आपकी आखों में इतने मोटे मोटे आंसू देखो बेटे जिंदेगी में हर मजाग कर लेना लेकिन इस बुड़े से फिर कभी ऐसा मजाग लग करना लो कल लो बात बुड़ा मिस्टर अलबर्ट डिकॉस्टर रोडरीक अभी तो आप जवान हैं और आप इस घर में क्या कर रहे हैं आपके कदम यहां भी आ पहुंचे तुनमपुनम मेरे दद्दू कहते हैं एक मैन में दो तलवारे नहीं रह सकती हैं या मिस्टर अलबर्टिकॉस्टर रहेंगे या हम रहेंगे ऊछे पश ददू कर लो तो तुम सं फ्रांसिसको अलबर्ट कांटिनो डिकॉस्टर रोडरीकस नहीं हूँँ उसे तो तुने बस की नीचे कुचल कर मार डाला मैं दुमारा दद्दू हूँ और वो श्राम? किस सुन्लू के पठने कभी पी है? मैं तो गंगा जल में जलेबी का रंग मिला कर पीता रहा बेटे, कई दिनों थे ये बुड़ा अपने ही नाटे की हाग में चल रहा है आप मेरे कले लगजा, ऐ मेरे बच्चे मेरे कले लगजा बैस ये एक बार मेरे कले लगजा बढ़ा मैं किस हाग में जल्दा रहा यह तुमने कभी सूचा? आते ही तुमने शराब मंगवाई, लड़की मंगवाई, मैं तुराद बर नहीं सो सका, बस सोचता रहा, रोता रहा, गाउ में जब मुझे चीक आते थी, तो तुम वहां के सारे डॉक्टर, सारे हकीम बुलवा लेते थे, सारा गाउ बुलवा लेते थे, मेरी बैची, लेकिन यहां, यहां तुमने मेरी खवर्टक मिली, फिर मैंने भी कसम खाले के, अगर तुम मेरे बाप के बाप हो, तो हम भी तुमारे पोते हैं, दद्दू, तुम तुम तुम्हें अपना दद्दू मनवाँ कहीं रहेंगे, तुमने हमें बहुत सताया, दद्दू, महत रोला है, अब चलो, गौँ वापस चलते हैं, मैं गौँ से खाली आताया था, अब बहु को साथ लेकर जाओंगा, नहीं दद्दू, अपी थोड़ी तेर है, क्यों देर किस बात की, आपी ने कहा था ना, जिसका नमक खाओ, उसकी नमक खाला ली करो, हाँ, मेरे मालक की जान खातरे में, जब तक उसके नमक की कीमत अदा नहीं करता, मैं यहां से जाने वाले नहीं, अगर यह बात है, तो हम भी तुम्हारे साथ है, कौन हो तुम, सामने क्यों नहीं आती, राजा अब तक जिन्दा क्यों है, इसलिए कि, मैं उसे नहीं मार सकती, और नहीं उसे मारूंगी, यह सौदा मुझे मन्जूर नहीं है, राजा तु अब, तुम्हारी हाथों खतम होगा, वरना बहुत कुछ खतम हो जाएगा, यकीन नहीं आता, जरा मुर कर देखो, मामी, ले जाओ इसे वापत, देखा, मामला बहुत आगे बढ़ चुका है, वापती का कोई चांस नहीं, तुम हमारा काम कर दो, हम इसे छोड़ देंगे, वरना ये मारी जाएगी, इसके साथ राजा भी, और सारा इल्जम तुम पर आएगा, बोलो, मन्जूर है, गुडूर नमस्कार, मिस, निशा जी, राजा बाबु ने आपकी लिए ये फूल भेजे, राजा बाबु नहीं आ आप तो दुकी हो गए, राजा बाबु के ना आने से आपकी पाटी का मज़ा किरकरा हो गया है, मेरा मतलब है कि इतनी शांदार पाटी दिये आपने और अब वो बेखार चली जाएगी, राजा बाबु क्या समझते हैं अपने आपको, दो पैसे क्या कमानी है, दिमाग आप बुलाएं और हम ना आएं, ऐसे तो बीमार नहीं, अरे आपकी दावत पर तो हम चल्की चिता से ओटकर चले आएं, सब कुछ कह दिया, या कुछ बाकी है, लो, आप तो ऐसे पूछने हैं, जैसे कोई जलाद मरने वाले की आखरी खायश पूछ रहा हो, बहुत कुछ बाकी है, अब ही जिन्दगी में तो जीना बाकी है, जीने के बाद मरना बाकी है, बहुत कुछ कहना सुनना बाकी है, फिलाल तो, फिलाल तो क्या है? रात बाकी, बात बाकी, होना है जो, हुच जाने दौ। बाकी है, बाकी है, बाकी है, जीने जाने बाकी है, बाकी है की आरत बाकी है, झाले की invasion रात वागी बात वागी होना है जो हो जानी दूँ सोचो ना देखत देखो हा जानी जा मुझे प्यार से सोचो ना देखत देखो हा जानी जा मुझे प्यार से रात बाकी बात बाकी खुना है जो हुच्चा ने दूर बाकी खुना है गरात बाकी खुना कैंटानीए हoff कर जो हुच्चा है जो हुच्चा ला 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 कश्ती जवाँ दिल की दूफां से टकरा गई मन्जिल मुखबत की अब तो करीब आ गई कश्ती जवाँ दिल की दूफां से टकरा गई मन्जिल मुखबत की अब तो करीब आ गई आ देख ले थे क्या मजा दिल हार के रात वाकी पात बाकी होना है जो हो जाने दो सोचो ना देखो तो देखो हां जाने जा मुझे प्यार से सुझे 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 कि तो सुझे सुझे कि अ कि अ कि I am कि कि अ कि मैं अ कि किसे निम्हें दूँ इघ्र कि इह क्या होगा है तुम्हारे मत पर पसी आदो किसकी मौत के बारे में सोच नहीं थी मेरे मेरी जिन्दी और मौत तब तुम्हारे साथ है और त्यार करने वाले मौत से डरा नहीं करते हैं आगाज ये है तो अन्जाम होगा हसी दीवाने परवाने मरने से डरते नहीं आगाज ये है तो अन्जाम होगा हसी दीवाने परवाने मरने से डरते नहीं आदिल रुबा खुल के जरा मिल यार से रात बाकी बात बाकी हो ना है जो हो जाने दो सोचो ना देखो तो देखो हा जाने जा मुझे प्यार से सोचो ना देखो तो देखो हा जाने जा मुझे प्यार से रात बाकी बात बाकी होना है जो हचाने दो रात बाकी बात बाकी लेकिन मुझे ऐसे लगता है राजा बाबू अभी बहुत कुछ बाकी है आप यहीं ठहरिए हम पता लगा के आते हैं कि वह बाकी क्या है और राजा बाबू अगर हम ना आए तो हमारे तद्दू को मत कुछ कहिए लगा हम तो हमारे लगता है आचिजज़, कि अचिपज़! इचार, जसोचवार! हुआौ है... कर दो कि व अड़ाओ की वे रह ऱाद की वे वे रहाद का बुद्टन अगर अर्जुन सिंग कुछ हो गया मैं तुम्हें जान से मार्डानुगा मालिक मालिक हमें कुछ नहीं हो ऐसे हो तो बहुत कुछ सकता था लेकिन हमने होने ने दिया यह देखिए मालिक क्रोकोडाइल यानि की मगरमच की ओलाद पानी की तय में चाकू लेकर आपका इंतजार कर रहे था पहुंच गए हम तो यह हमें आख समझ कर हम पर चल बड़े अब हमारी टांग इनके हाथ में और इनकी गर्दन हमारे हाथ कभी यह हमारा पाउं दबा है तो कभी हम इनकी गर्दन दबा है कभी हम इनके ऊपर तो यह हमारे नीचे है कभी यह नीचे तो हम इनकी ऊपर किसकी हो सकती है मालक यहतों यह नहीं यह कैसे बताएगे इनकी आत्मा तो यह अडरी और मात्मा से मिल चुकी है अब तो यह बात आपकी दोस्त आपकी हम्धर्ध आपकी नूर नजर मिसению ही बता सकती है तो यह था तुम्हारा असली रूप मेरी मात की लकीर तुम्हारे आतों में नहीं है मैंने तुम्हें प्यार ढूंडा जिंदगी तलाश की तेकिन तुम बिल्कुल बिकाव पंची निकली जिसने खरीदा उसी के घंसले को घर समझ बैठी तुम बच्पन से अब तक तुपते सूरज में मौत देखती रही हो ना तो यह लो लगा लो मौत को गले और इस खुबसूरे जिसम से बचसूरत आत्मा को अलग करतो अगर यह काम तुम नहीं कर सकी तो मजपूरन यह काम मुझे करना पड़ेगा राजा बाबू शुट अब मैं तुम्हारे आवाज में सिर्फ मौत की हिचकी सुनना चाहता हूं मुझे अपने मने का गम नहीं है राजा बाबू गम तो इस बात का है कि जिस आदमी को जिनके पर डूनती रही वो आप है और आपको पाते ही खो रही हैं मैं जानती हूँ आप मेरी किसी भी बात का यकीन नहीं करेंगे लेकिन आपके जान की इफाज़त के लिए मैं आपसे अपनी जान की चंद दिनों के लिए प्रीक मांगरी हूं लगता है तुम्हारा नापाख खून मेरी हाथों मुना लिका है मैं अपने नापाख खून से आपके हाथ नहीं रंगने दूगी अरजू से यह क्या है गोलिया है मालिक जो इनके पिस्टॉल में थी हमने चुपचाप से निकाल ली क्योंकि अगर हम नहीं निकालते हैं तो इनके दिल के अंदर जो राज चुपावा वह कैसे निकालते हैं यह तो उपर चली जाती हैं साथ में उन लोगों का अतापता भी ले जाती जो आपको मारना चाहते हैं देखिए मिस निशा हमारे दद्दू कहते हैं कि पापी को मत मारो पापी के दिल के अंदर जो शैतान बैठा हुआ है उसे नहीं आपके दिल के अंदर भी कुछ ऐसे शैतानों के नाम है जो हमारे राजा बाबू की जान लेना चाहते हैं उन नामों को आप बता दिए आपके अंदर जो शैतान है वो खुद बखुद मर जायेगे मुखिन करो मुझे कुछ नहीं वालुब मैंने तुन दोगं को देख सकती है शिर्फ आवाज सुने एक औरत की आवाज आज एक औरत की आवाज सुने आज़ी से औरत की आवास और ये आवरत सावित्री मा के लावाज कौन से मालिक, मालिक नजाने क्यों जब भी आप माजी का नाम लेते हैं हमारे सर से लेकर पहुंता है कि काजीब सी बिजली दोड़ जाती है आप आप बिना सबूत के उनका नाम नालने तो बड़ी महरवानी होगी मालिक सबूत चाहिए तुम्हें अच्छी बात है यह सबूत यह वो खत है जो मेरी जान पर हमला होने बात मुझे मिला था और जिसके पढ़ने के बात तुम सारी कहानी खुद भाखुद समझ जाओगे बना, कोई जवाब है? अबाची क्या? लेकिन मालकेने कैसे हो सकता है? आपको जुरूर दोका हुआ होगा नहीं नहीं महताजी मेरी आँखे कभी दोका नहीं खा सकती है मैंने खुद उसे देखा है वो अब तक जिन्दा है आप पता लगाए के वो बचा कैसे जी अच्छा हाँ तुम वलत मौके पर आगया नहीं आप समझी हैं मरगे और आपका प्लान काम्याब हो गया है मगर हमें जिन्दा बेख चाहिए आपका प्लान चौपट हो गया है किस से हमारे जिन्दा रहने का दुख जार कभी है कौन है वो आपके जर्खरीद घुलाम जो आपके एक इशारे पर हमें हमेशा मारने के लिए तैयार हो जाते हैं बिलाइए उन्हें और कहिए कि अगर वो मर्द के बच्चे हैं तो हमारे सामने हैं और खुलकर मुकाबला करें हमसे बिलाइए यह कैसी बाते करें राजा मैं और तुझे मरवाना चाहूंगी एक माँ अपनी अलग का खून कर सकती है मुझे सब मालूम है आपकी असलियत का पता चल चुका है अब और ढूंगा चानी की जरुवत नहीं मेरी माँ मुट चुकी है और मेरे पिता की मौत की बज़े भी आप थी अब मैं त्यार की जाल में फांस कर उनको मौत की नीम रहा जार तोने क्या कह दिया तो उने मुझे गाली दी है मेरी वफादारी और तपस्या का अपमान किया है नमक खलाली के मूपर तमाचा मारा है अरे क्या यही दिन देखने के लिए मैंने इतनी कुर्बानिया दी मेरे पती ने अपनी जान दे दी मैंने अपना घर उजा लिया अपनी आउलाद से रिष्टा तोड़ दिया सिर्फ दॉलत के लिए मुझे आपकी सारी कहानी बालों पुट चुकी है क्या कुर्बानी की है आपने और आपके पती ने आपके पती भीम सिंग ने अपने बुरे बाप दर्शे सिंग का घर छोड़ दिया प्याव लगन भुर छोड़ दिया और आप से शादी का लिए क्यों ताकि आप और आपका पती मेरे बाप की दॉलत लूब सके मेरे पती एक वफादार इंसान थे मरते वक्त उन्होंने मुझसे वच्चन लिया चाहे हमें अपनी आउलाद पुर्बान करनी पड़े लेकिन माली के बेटे राजकुमार को बचा लेना उसे उसका हग दिलवा के रहना तुम्हारे लिए मैं अपने ससूर के नजरों में दोशे बन गई उन्होंने मेरी आउलाद मुझसे छीन ली मुझे घर से निकाल दिया और मुझसे ये वचल लिया कि कभी भूल कर भी मैं अपने बेटे को बेटा नहीं कहूंगी सामने आजाए तो भी उसे पहचानने से इंकार कर दोगी तारी जिंदगी तेरे सहरे सिर्फ तेरे सहरे जीती रही और आज हमारी कुर्बानियों त्या को लालच का नाम देकर मदनाम कर दिया जा बेटा जा भगवान तुझे सुखे रखे हम तो पैदाशे गरीब हैं जिंदगी भर नोकरी करते रहे हमें दौलत से क्या लेना देना यह सारी जायदा सारे दौलत सारे ओटे तन कुछ तेरा है मैं आग लगा दूँ ऐसी दौलत को जो मेरी मौत का कारन बन में मझे कुछ नहीं चाहिए माजी तब कुछ एक एक चीज बेच दूगा, तब कुछ बेच दूगा माजी अर्जुन, राजा है सारे जायदाद, सारे होटल बेचने वाला है वो अपने जिंदगी का दुश्मन बन गया है वो से रोख ले अर्जुन, वो मेरी बात नहीं मानेगा मुझसर नफरत करने लगा है कुछ मत बिकने देना, वनना करा मत आजाएगी अपने पती को दिया हुआ वचन में नहीं निभा सकूँगी मैं, मैं तेरे पैर भाएगा अरे माजी, ये क्या करने है नहीं माजी, ये हाथ पाउँ छूने के लिए ने सर पे रखकर आशिरवाद देने के लिए माजी, एक बार हमने आपसे कहा था कि हमारी माँ हमसे बहुत दूर चली गई है आपने पती को वचन दिया था माजी आज आपका ये बेटा आपको वचन देता है हम कुछ नहीं बिखने देंगे माजी हम कुछ नहीं बिखने देंगे माजी मालिक को हम कुछ नहीं बेशने देंगे आपकी किसम माजी, हम कुछ नहीं बिखने देंगे माजी, कुछ नहीं बिखने देंगे, कुछ नहीं बिखने देंगे, माजी हाँ, हाँ, मैं सादी जिन्दगी तुछ ते चूट बोलता रहा कि तेरी मा मत चुकी है, जानना चाहता है तो उसकी अक्षिय है, तो तुल मीन, उस गान ने मेरा जवान भेटा मुझसे च्हीड लिया, तैरा बाप मैं दड़ो, मेरी मा ऐसा नहीं कर सकती जिस औरत ने खेरों के लिए सब कुछ ट्याग दिया, वह ऐसा नहीं कर सकती तुमने यह सुना ओका लेकिन देखा तो नहीं क्यों ड़्दो कि व्रुस सिर स्वाइब किया रुआरया । जी करता। कि याद मैं इंदी शता बनु लेक्राइब करेवा । मेरी मा को बच्चलन कहता रहा, उसे गालिया देता रहा, वो भूप भूप कर रूती रही और मैं अपनी मा के आसो तक पर पहुच सका, और वो सिर्फ इसलिए ददू, कि तुम्हारा सिखाया हुआ नमक हलाली का सबक पीछ में आगी, उस नमक को मैंने अपने सख्मों पर बं जख जाता हुआ अब राजकुमार होटल बेच रहा है तो उससे बेचने दो, तुमका परिचान दो लेकिन अगर होटल हमारे हाथ से निकल गया तो खरीदेगा कौन उसको, हमारे अपने हाथ मी हाँ तो साहिवान ये तो हो गया आप लोगों का परिचे और आप लोग आए है इस होटल को खरीदने लेकिन लेकिन मालिक ने उन्हें झाहिए मारं मार मार के मार मार के मार मार के शेर से बहार निकाल दिया। लेकिन अब क्या करें ये होटल U जाना मालीक खाड़े हो जाए तो आप हूं यहर जाई है हिद्भी एक कुसी की जाए जाए लगन तो आप ब precaution मालक खासें तो हम भी आतेंगे अर्जुल्थी? मालक आते हैं मालक करा करो जिनारक्षी हलो? हलो? कैसे हैं? कैसे हैं? हम तो ठीक है हम तो ठीक है कैसे हैं कैसे अर्फ कैसे अर्फ तो रहें अर्फ कैसे आते हैं कैसे इसे आते हैं? मालक आप शूरू की थी हां आप लोग सीथे सीथे खाना काईए ना यह ना जो क्यों कर रहे हैं आप खाना काईए मैं इन लोगों का इलाज करता हूँ यह मक्ही अर्जुन सीथ तुम्हे मालूम है मक्ही को अभी दूर किये देता हूँ पकड़ लिए मालिक पकड़ लिए पकड़ लिए इस अभी तुम्हें बद्टमीज जलील आपसे नहीं सेट जी वह मक्ही से खाया था यह उसमान सेट के सर पर जाटकी जिसके सर पर बाल लटक सका लिएगा मत जीएगा मत इस मखी ने आपके सर का मान किया है मैं इसके सर को कुचल के रख दूँगा हाँ है यह यह कहां चली गई है अरे हरामजादी जानती है तु कहां चली गई है यह सेट तलवार की नाक है सेट तलवार कल ये बंदूप होंगे परसों तोप होंगे सरा सोचो सोचो तेरा क्या हश्र कोगा सेट जी हिलिएगा मत है बिलकुल मत हिलिएगा मैं अभी अभी इसको अरे तु जहां भी जाएगी मुझे वही पाएगी देखो तो साली को अबे सेट किरोडी मल्क की मुझ का एक एक बाल एक एक लाग के बराबर का है ये साली उन बालों को मैसूर का जंगल समझ कर पिकनिक मनाने खुज गया है इला मत सेर जी इला मत तुं न एक बड़े। हम पकनिया बड़े है पकनिया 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 कर दो अ थात थात तर ये आपकी अमानत को लेकन मक्ही अए हां वाँ भाईती दी खालार चालत आर्थ, जयन całी जान चाहन चली जाइगी लेकैनाद नही जानी चाहनी जाइगी कि अगर आपका होटल खरीदने आय थे अरे मालिक अगर आपका होटल बिग जाता तो हमारी तो नाकी कट जाती ही आर्शिल सिंग मालेख भिले नहीं लोगा मालेख मालेख वातल मतने जना मालेख उन्हों जल्दी बोलो कुछ समझ में घा रहा है निपाय किसकी उम्हें विज़ लगता है ये लिखाई हमारे मैंगे जर रंजीत की लिखाई से बहुत मिलते चुलती है लाओ, मेरा अधा काम तो हो गया फेर परदूस्ञ, हम् बोले जालिम सिंग, जालिम सिंग, माना घ्माद ठीक है, मेरा नाम रंजी सिंग अजी साहर आपका नाम जो हम तो आपको जालिम सिंगी बुनाएंगे ना जालिम सिंग जी आपकी लिखावट की चारीफ कर रहा हूं सुन्दर अती सुन्दर आप चाहे फाइल पे लिखें या किसी पुर्जे पर लिखावट बिलकुर लेग देशें मगर वासाब वाफ इसमें नाम तो माजी का और ताम आप जैसे किसी पाजी का अब बोलो अर्जन सेंग यह एक और हाजिर आप किसी तरह जलाते रहिए हम किसी तरह हाजिर करते जाएगे यह जलाते जलाते आप अपने हाथ जला मैठेंगे और अगर आपके हाथ कहीं जल गए तो आपके हाथ में जो धनवान बनने की लग्गियर है वो भी जल जाएगी अजिन भाते क्या है हम आपके भेजे में बस एक बात भेजना चाहते हैं कि हम भी आफी कितना धन्वान बनने का शौख रखते हैं और इसी का सौधा करने आये कैसा सौधा? राजा बाबु की मौट का सौधा देखे साफ, आपने उन पर कई हमले किये, हम उने बचाते रहे और माप कीजिएगा, आपको उनके चारत रफ धिंबिनाती भी एक मक्की भी ना मार सके जनाब बाद हमारे हाथ में होती, तो एकात गोली तो आमारी है जना हाँ, इसलिए भला इजी में है कि आम और आप मिल जाए पार्टनर्शिप फिप्टी फिप्टी अब आपकात पर, जाप प्रेश हाँ तो साव अवहारा प्लैन भी सुन लीजीए हमारा प्लैन तो उसी दिन शुरू हो गया था जे जिन हम यहां आय था हमने अपनी जान पर खेलकर राजा बाबु की जान बचाई बोलो क्यों इसलिए जब हम राजा बाबु की हर्ट्या करें वोई हम पे शकना करें और राजा बाबु की मौत के बाद कि करूड रुपई की जायलाज है 50 50 है हमारा प्लैन तो उसी दिन शुरू हो गया था जजदन हम यहां आये हमने अपनी जान पर खेल कर राजा बाबू की जान बचाई बोलो क्यों कि जब हम राजा बाबू की अध्या करें तो कोई हम पे शक्ना करें और राजा बाबू की मौत के बाद उनकी करोड़ रुपए की जायदाद 50-50 तुम तो अजीब दोगले किसम के आदमी न हमसे मिले तो हमसे सौधा कर लिया इनसे मिले इने सौधा बेच दिया है तो क्या यह सच है मालिक जब सचाई सामने हैं तो हम जूट कैसे बोल सकते हैं तो मीने कदार देखे मालिक मुझ से बात कीजिए हाथ से नहीं मालिक हम काय देते हैं बात मालिक मालिक कर लिया अब को अब की बार हाथ उठाएने सीधा उपर वाली मालिक के पास पहुंचा दो का अरे तुम क्या उपर पहुंचा होगे गया एक दो टके की नौकर बहा कर आप धाते जड़िये अरे ये क्वांसी पर चड़े गा और क्या किसी का खुन बहाएगा इसके लिए तो पत्थर के सीन आरजुन से बाबू अब तक तुने मेरी नमक हलाली देखी है अब मेरी नमक हरामी देख रहा है तेरी हस्ती को मिटी में ना मिलाकर रख दिया तो मेरा नाम भी अरजुन से किसकी हस्ती मिटाने जा रहा था तू हां मेरे बेटे की मेरे राजा की तू समसा क्या है अपने आपको बस्तमीज कि लाजे तारे जिंदगी तो गुजर चुकी है बगवान हम और कितने इम्तिहान लेगा हमसे जितना हो सका हम अपना फर्ज निभाते रहे लेकिन इंसानों के लिए तेरा भी तो कोई फर्ज है बगवान अब और कौंसा वचन लेने आ है पिता जी मैं वचन लेने नहीं आया बेटी मैं तुमसे क्षमा की भीक मांगने आया हूँ यह गुनेगा बुड़ा अपनी बहु के दीते हुए दिन तो नहीं लोटा सकता लेकिन चमब मांगकर अपने गुनाओं का बोज तो हलका कर सकता है नहीं पिता जी तक्तिर की किताब में जो लिखा होता है इंसान मजबुरन वही करता है अगर ना लिखा होता तो ना आप मुसे वचन लेते ना मैं वचन निभाती और आज तक अपने बेटे से जुढा नहीं रहती तो तोड़ दे इस जुदाई की दीवार को और लगा ले अपने बेटे को सीने से अर्टू बेटा मेरा बेटा मा अर्जू मा बेटा बेटा मरे तुझे माना अर्जू अर्जू यही तो तमन्ना थी कि मुझे भी मारने वाली कोई मा हो जो डाट कर मुझे चाटा मारे और रोकर सीने से लगा ले अर्जू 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 आर्जू अर्जू क्या, यह तुम क्या कह रहूं? ये सर्. सावित्री और अर। जूण सिंग मावेटे हैं.. मावेटे? जी. सावित्री मावने प्र सब के सामने.. यह सब के सामने थपड मारना, चंदाना उसे जलील करना.. यह सब एक रामा था नाटक था.. लोग तो तौलत के लिए नजाने क्या कर बैठते हैं, उसने तो सिर्फ उसे थपड ही मारें, क्योंकि उसकी नजर आपकी तौलत पर है, सर, मैं दावे की साथ कह सकता हूं, यह जो आपकी जान पर बार बार हमले हो रहे हैं, उसके पीछे सिर्फ एक ही आत है, और वो है सावि आपको बताओ, सावित्री देवी और अर्जुन सिंग का क्या रिष्टा है, यह वो, वो दौनों मावेटे हैं, एक अधर, तुम जा सकते हो, इस वक अर्जुन सिंग कहा हूंगा, सर, असे जर्मत कीजिए, वो जहां भी होगा मैं उसे ठोर निकालूँगा, पाया, बताओ अर्जुन सिंग कहा है, मैं तुम्हे आखरी मौका देता हूं, और हम बिना मौका दिये ही आपको बताए देते हैं, कि हम यहां है, अर्जुन, तो जालिम सिंग जी, बात दर असल यह है कि आप निशाना हमेशा घलत लगाते हैं, मालिक पे लगाया तो गलत, नौत पे लग क्योंकि बेसिकली आप आदमी ही अलत हैं, यह देखा, आप जैसे बैमानों की छटर धाय में रहकर एकाट बैमानी का पैतरा हमने भी सीखिया है, पहले तो मैं आप से इन कपरों की सिलवाई लूँगा, उसके बाद खुलवाई लूँगा, और फिर आपकी दुलाई करोग क्योंकि अभी अभी जो आपने तीन-चार गोलिया इदरो तर चलाएं, कहीं एकाट गोली यह चला देते हैं, जैसे कि अब हम चलाने वाले हैं, तो बहुत हाइदे मरेते हैं, यानि कि समझ यह ना, पै क्या पहना चाहरा हूँ है, हाँ, तो शले, अब यह बाताओ, कि इस तारे चक्कर का हैंडिल कौन होँआज है, हाँ, तो कि इतना बड़ा चक्कर जो है, तो तुहारे जैसा चकरम तो चलाने ही चकता है, यह तो किसी बहुत बड़े, 420, 420, चालबाज, चरिट्र वाले चकरम का चकर मालूम पड़ता है, बोलो बटा, कौन है, हाँ, बाद, ब बड़ा, तो तो तुहारे, बाप भी है, इतना बाप है, मैं, मेरो मतलत है, आथ हुआरे बड़ा है आँ, मतलत है, हाँ, मतलत है कि बाइज तुम्हारा पाप है तुम्हारे तुम्हार कृटे आध तु दुनिया में सबका एक ही होता है वैसे मिस्टे नहीं तुम्हारी भी बाप लेकिन मानक हम तब पहुंचने के लिए हमारे बेटे को मौत के जाल में फास कर हमारे घर तक चले आए तुम्हारा बाप जब हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सका तो तुम किस खेट की मूली हो उधर देखो अधर देखो अधरान होने की ज़रूरत नहीं है बर्खुरदार इनका तारुफ हम खुद का रवाय देते हैं वर्खुरदार ये हैं तुम्हारी माँ और ये हैं तुम्हारे परम पूज दद्दू और ये तुम्हारा बच्वन का दोस्त इस इंशात मम्मी ये हैं तुम्हारे मालिक की मिस्रिशा जीब भरके देख लिया बर्खुरदार अब तैसला तुम्हारे हाथ में है रिवाल्वर मेरे बेटे को सौंप दो और एक सोदा कर लो और नहीं तुम्हारे सारे खानदान को खत्म कर दिया जाएगा अर्जुन सेंग मेरे पास वक्त भी है रिवाल्वर मेरे बेटे को सौंपते हो यार ठेरो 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 अधैस गेर्ट पुर्ष समझदार बच्चे हो अपने बाप की तरह जित्ती और बेवकूफ नहीं हो जो सौधा तुम्हार बाप ना कर सका तो तुम कर सकते हो हमें इन पेपर्स पर राज कुमार के दस्थखत चाहिए उसके बाद उसकी लाश यह दोनु काम करके तुम्हें सब को ले जा सकते हो नहीं यह यह मैं नहीं कर सकता हूं मैं मैं राजा बाबु की जान नहीं ले सकता जान नहीं ले सकते दस्थखत तो करा सकते हो जान लेने काम हमारे साबजादे कर लेंगे पांसी चड़ोग तुम बोलो मन्जूर है सोच ले राजा बाबू या दो दिन होगे मालकन का कही पता नहीं चल रहा कहीं है ऐसा तो नहीं को मेरे पास क्यों है उनकी पीसे रहे तो चाओ किसी पुली स्टेशन में रिपोर्ट करो ठीक है अगर पता नहीं चला तो पॉली स्टेशन भी चले जाएंगे फिलाल आप ये वस्यत संबालिया और मुझे इस दिम्मेदारी से आजाद कीजिए वस्यत कैसी वस्यत आज से पंदरा साल पहले सावित्री देवी ने वस्यत बनवा कर मेरे यां रखवाई थे और कहा था वकील साथ अगर किसी दिन मुझे कुछ हो गया तो ये वस्यत मेरे बेटे राजा तक पहुंचा देना तो क्या माने पंदर साल पहले ये ये दौलत ये चाहिता मेरे नाम लिखवाती थी और मैं उन्हें गालियां देता रहा सर सू प्लीज बाहर आएए मैं आपसे बहुत जरूरी बात करना चाहती हूँ या खैसले किया मैं तुम से आखरी बार कह रहा हूँ गयो तुमसे कहा गया है वो करती हो कि नहीं या फिर नहीं मैं मैं करता हँ आप जो करेंगा वी करूंगा नहीं बेटा नहीं ऐसे मत करना अगर तुमने ऐसे किया तुम्हारी पिता की कुरुबानी और मेरी सारी जिंध़गी की तपस्या मिट्टी में विल जाईगी बेटा ऐसे मत करना बेटा ऐसे कमीनों को हलाल करके उनी के नमक में तफन का दिना चाहिए ऐसा मत बोल बेटे, हमने उनका नमक खाया है तू नमक रामी मत कर अरे बस करो दद्दू ये नमक हरामी और नमक हलाली के सबक अपने पास ही रखना तुमारी दीवी शिक्षा की वज़े से आज मेरी मा यहां बंद है और तुमारी यह हलत बनी हुई रुक जा बेटा, तुझे मेरी कसम तूजी से मारने जा रहा है तेरी जिंदगी उसे के बाप की दी हुई है नहीं मा, मुझे मत रुको आज बरसी बाद मुझे मा मिली है और उसे किसी भी कीमत पर खोना नहीं चाता मा के प्यार के लिए उसकी ममता के लिए मैं राजा बाओ को कुर्बान कर दूँगा मुझे मत रुको हेलो मेरा बेटा तुमारी साथ जाएगा जब बटे वह सुनो जड़ा भी चालागी करने की कोशिश की तो इनकी चिताओं को आग लगाने वाला भी नहीं लिए हाँ साब मैं राजा बोट रहा हूं जी तो दिन से मा का पता नहीं आप कुछ भी कीजिए मा का पता लगाएए प्लीज अज़ा पता नहीं जाएगा अज़ा जब तक जिस मा को गालियां दे रहे थे आज उसके बारे में बहुत चिंतित हो रहे हो क्या वात है मा की जिंदगी कोश्ची मुझे मालूम है और उनकी जिंदगी तक तक खत्रे में रहेगी जब तक तक तुम अम इन काघ्जा पर साइन नहीं करोगी अजिन का induced बर्बार मत करो जैसा मैं कहता हूं वहाया करो चलो चलो छिलो पेंच लो ल्ट ना करों आटई फ्रह स्तकव करने से पहले अरसे कुछ वगे तो अमनों ब्रमाद में तरौए इस इस का उनल basics कर देंदे डे खर गप पर अड़ने बारी... पर यहार बोड़ने मारी! शुपांकों वितिसमाइबale, शुफिकटी लगता हुआ है? शुमेआटे। यह हुए। जबादे। आखो, मिस्टर के ट्वटीति अबसे, बन्यवात में अभिए। ने, में दोना दोरोदे। हमने वो सारे कफन उतार कर आपके बेटे के सर पे बांदे क्योंकि आपके बेटे के मन में खोट पैदा होगी राजा बाबू को खत्म करने के बाद ये हमें भी खत्म करना चाहते रहे यानित हमारे बेटे ने आपके साहपजादे ने राजा बाबु के सीने में पूरी तीन गुलिया दाखुआ मेरे राजा को मार दिया हमा राजा बाबु की मौत का सौधा इन लोग की जिंदगी के साथ हुआ था कीमत मेरे हाथ में है पहले आप इने छोड़ दीजिए हाँ मुगर ये बस मिल जाएंगे एक हाथ दे दूसरे हाथ ले छोड़िये ने अब तरह दे छोड़ दो उंको अब क्या हो गया इन पर दस्त नहीं है गायब हो चुके हैं लो कलो बात लगता है उपर वाला आपकी कोई बात सुनना ही नहीं चाहता इतनी मेहनत के बाप भी आपको कुछ नहीं मिला पिछले जनब में कुछ बाप किये था क्या पको मत बेटे अब क्या अब यह देखो लेकिन डेडी दसकत तो मेरे सामने किया थे अब तुम दोनों बाप बेटे यह डिसाइड कर लो कि राजा बाबू के दस्तकत लेने ऊपर कौन जाने वाला है बर्खुरदार ऊपर तो तुम ही जाओगे नहीं इस पत्तमीज में कुली चलाई है जराब हमने तो नहीं चलाई हमने चलाई राजक्तकार अचल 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 तो आप ही हैं वो चचाचा जो हमारी क्रिया पर बैटे थे यह तु जिंदा है और तुम काये थे कि अपने हाथों से इस पर गोल भीय चलाई थी अरे भी जब आप दुनिया की नजरों मरके भी अभी तक जिंदा है हम तो कभी मरे यह नहीं रहे नहीं संथ देखिये अब जैसे कि मैं आपके बेटे को गोलिया मारता हूँ नहीं देखा पजलिया ना अब जब यह पाजी नहीं मरा तो हमारे राजा बाबु कैसे मर सकते थे आज बिकॉप्स इस इस इसेम रिबॉल्वर यह उज़ा बाइट विजये मर्चंट एंड विजये हजारे नहीं संथ लेकिन आपके साफ रे राज़ की नहीं उस सुना है ना तुम्हे इस सुनार की और एक लोहर की अब कोई चीज नपी नहीं ना तो इस पस्तॉल में गोलिया पर नहीं इस पैंकी स्याहि अब तुम इन पेपर्स पर साइंग करोगे चलो वैसे भी तुम्हारे बाद चाइदाद कावारिस मैं हूँ चलो यह बैड़ और साइंग करो अच्छा है कानूनी कारवाई पूरी हो जाए आपके तुम्हारे पात कानून को कोई तकलीफ ना हूँ आप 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 रे क्षा आप जात क्षा क्षे आप और क्षर फ्रेप क्षा कौन तलवार से बेटा नाम तलवार है और करते हो इंचा कुण्यों की चमचागी ना रहेगी नाक ना बैठेगी वुक्षी करदा पूर्णों मैय जह खह रहाता है कि यह तुमने बहुत शाय के की राजा भाव को जाके तुमने पार पूर्णों पूर्णों पर निशान अगला था ये लग गई है ये पूजिशन ठीट है पुर्णो अब कहां थे आपको इस्वस्यवत पर दोध्य ख़िया क्याना है तो आपको इसमें दत्त काच चाहिए है यह झाए हम वसिहत फारत है यह है आपके दस्काथ जया झालओे सिम्हिश्प पनाओनुप सबनार वसके हाट पमेर सादमुट एक लोगाटनुप ऐसे फो एक लूंप एक लागाटनुप धर उपतारि एंड्याओए, यदि नचरो! अर्षटर्टर्टर्ट! अर्फदी! बां बें, इंड यजया! ब mão उर्बूरां माली बहर ईया हれ ठाली ौर्भ दो करना… अरनों साथ परो आया इंटयाए और अमाई? आई तरह शेकिण किरोडे मारीटी वो माईसूर का जंगल क्या मक्किया चलेगाई समारी आप कि अब इन चार दातों से काम नहीं चलेगा हमें तो अब पूरे बद्तिश चाहिए यह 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 इसे काईते हैं थूदी गलास मैं घड़ानों को जिन्दा नहीं चुछाई जाए जिए पिश्चाहिए जिए रही इसे काईते हैं थूदी गलास मैं गदानों को जिन्दा नहीं छोड़ता हूँ मेरे बताईवे रास्ते पर कभी मत चलना है जाज़ बाबो को तेरी जरुड़त है उसना साथ कभी मत चलना है अगरे मेरे डाड़ी पर हाथ उठाया तो मैं इसका साथ धर्ण साला कर दूगा येस खाथ राज़ा बाबो तुम हीदर आओ क्योंकि आप मुझे सिर्फ तुम्हारी से उठाय तुम नहीं वसीयत पर साइन करोगे आओ नहीं मालिक आपनी जा सकते है याचुन सिंग पुनम की जान खचने तर्स गड़्ट आओ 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 राजब अबव वश्यारी नाए आदो प्रकलो तर्स गड़्ट आओ अब अंदर तलाओ चल्दी दो तरी साइट हैंडल से लॉक करो और चावी इदर पैगो नीचे आओ इलाए इलाए हाँ तो जालिम सिंग जी अब आप हमारे राजा बाबू के हाथकडियां खोल दीजे परना हम आपके डैडी का बहुत कुछ खोलना लेगे अबे अबे चावी सीट के नीचे आये बरकुदा आजाओ आजाओ बहुत बहुत शुक्रिया मालक मालक हाँ अब तक तो हम मालक और तुम नौकर थे अब मालक हैं मैं नौकर हैं हाँ हाँ तो मालक मेरा मतलब हराजा बाबू सबसे पहले तो आप इस पाजी को इतने बाप के साथ बांद दीजी बहुत अच्छा ठाके मरने के बाद भी ये दोनों गधे एक साथ अब आगे क्या हुकम है मालक आगे ये हुकम है कि इस ट्रक्ट में जितने टायर है उनकी हवा निकल दीजी जी हुजू हाँ तो पापियों अब हमें ये बताओ कि पुलिस टेशन यहां से कितनी दूर है और जन्गल में क्या होता है शेर अब अब हम क्या करेंगे अरे भाई आप लोग क्या करेंगे अब तो जो कुछ करना है वो शेर खुद बाखुद आखे करेगा ना हाँ और अब हम दोनों यही दूआ कर सकते हैं कि पुलीस आने से पहले शेर आ जाए आ जाए बिटी आज मेरा बचन और फर्ज दोनों पूरे हो गए मगर जिन्दगी के बहुत सारे फर्ज बाकी है मैं चंद दिन के लिए छुटी जा रही हूं नहीं मा अब आप कभी अकेली नहीं जाएं हम सब साथ जाएंगे आपके मैं तो शेर में आया था एक पॉता लेने पर तैने तब दो दो दे दिये और साथ में दो दो बहुए भी इम मैं तब तक जिऊंगा जब तक ये दोनों दादा नहीं बान जाते मागर डद्दू एक बात बताओ तुम शहर आई कैसे हां ये इससे पूछो क्यों मैं बहरो पही मैंने चिट्टी लिगकर बुलाया था यह मैं क्यों बताओं पर एक मिन्ट एक फेमिली फोटो चलो अरजुन चल पीछा चल हांजी ए ड़ी स्माइल अर्जुन अरे बाही सुरशर बेचाड़ा तुम थोरा अरी ता गुट्ट ओ अर्जुन उठ ए नए नए मैं नहीं जाड़ूगा तुझे नुम मेरी जिंदेगे उनु अरि चल दी आ जल दी आहां देख भाही अब जेकाम बच्च पूठाने का तू करा आम ते नहीं होता हमको तू अब मालूम होता है कि हम साथ मुट्टे हो अरे मुट्टा तू तेरा बाप तेरे